To my channel I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्व की पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर कोल्ड वॉर एरा। तो आज मैं आपको इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन देने वाली हूँ, इसके notes, important question, one mark question, MCQ आपको चाहिए तो उसका पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। मैं अपने इंस्टाग्राम पे पिक्चर्स अपलोड करती हूँ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, सो आप वहाँ से जाके एक्सेस कर सकते हो। नोट्स का लिंक गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अपना chapter the cold war era and non alignment. ठीक है, तो ये जो चैप्टर है हमारी book one contemporary world politics का चैप्टर है। कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स मतलब क्या है, या हम मॉडर्न वर्ल्ड की पॉलिटिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। पॉलिटिक्स मतलब क्या होता है, स्ट्रगल फॉर पावर, यानी कि जो लड़ाई हो रही थी पूरे वर्ल्ड के अंदर पावर को गेन करने के लिए, उसके बारे में हम इस बुक में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं द कोल्ड वॉर। अब ये कोल्ड वॉर क्या था, तो उससे पहले दो वॉर और हुए थे। कौन से? World war one and world war two. Let us see, पहले ही पढ़ा देती हूँ मैं आपको, बुक में हमें बाद में पढ़ाया जाता है बट क्लैरिफिकेशन के लिए हम पहले ही पढ़ लेते हैं। तो वर्ल्ड वॉर वन हुआ था 1914 से 1918 में। अगर पॉलिटिकल साइंस के बच्चे हो ये डेट्स आपको रटी हुई होनी चाहिए बिल्कुल on your finger tips that world war one हुआ था 1914 और 1918 में एंड वर्ल्ड वॉर टू चला था 1939 टू 1945 तक। याद रखो वर्ल्ड वॉर टू कब चला, 1939 से 1945 तक। और ये ही एक क्रूशियल मोमेंट था जिसके बाद स्टार्ट होता है हमारा कोल्ड वॉर। तो देखो ये जो वर्ल्ड वॉर टू था ये दो पावर्स के बीच में हुआ था, एक थी अलाइड और एक थी एक्सिस। कौन सी थी? अलाइड और एक्सिस। अलाइड को क्या बोला जाता था? अलाइड फोर्सेस, आपको इस पे एग्जाम में भी क्वेश्चन आएगा। और एक्सिस को बोला जाता था एक्सिस पावर। एक्सिस पावर में आती थी जर्मनी, इटली और जापान। जर्मनी का पता है ना हिटलर, कितना हमने पढ़ा है नाजिज्म वाले चैप्टर में इनके बारे में। जर्मनी के ये जो हिटलर जी थे इनके सारे हमने पढ़ा इन्होंने क्या क्या करा है। तो एक्सिस में थी जर्मनी, इटली, जापान और इनके सामने से लड़ाई हो रही थी किससे? यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस और एक और देश था जिसका नाम था यूएसएसआर। क्या आप लोगों ने आज तक पॉलिटिकल साइंस में इस देश का नाम पढ़ा है? यूएसएसआर पढ़ा होगा तो कई बार भूल भी जाते हैं हम लोग। देखो यूएसएसआर क्या है, ये आपने रशिया तो ज़रूर सुना होगा, यूएसएसआर नहीं सुना तो रशिया तो ज़रूर सुना है। ये रशिया के साथ में 14 कंट्रीज और थी और इनको बना के लग-, मिलता बनता था आई मीन टू से यूएसएसआर। ये रशिया और 14 और कंट्रीज थी, इनको बना के बनता था यूएसएसआर। तो इनके बीच में हो रही थी लड़ाई। यहाँ पे एक तरफ थे एक गैंग था अलाइड गैंग, जिसमें थे यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसएसआर, और दूसरी तरफ था जर्मनी, इटली, जापान। और कौन जीता है वर्ल्ड वॉर टू, कौन जीता है हम सबको पता है दैट ये जो अलाइड फोर्सेस थी ये वर्ल्ड वॉर टू जो है ये जीत जाती है। और जीतती कब है, हिंदी में लिख रही थी मैं, लिखा नहीं किया। जीतती कब है ये, जब लास्ट में वॉर को ख़त्म करने के लिए यूएसए जो है अटोमिक बॉम्ब गिर देता है जापान की दो कं-, सिटीज़ के ऊपर जिनका नाम था हिरोशिमा एंड नागासाकी। बॉम्ब के नाम भी आपकी बुक में गिवन है, कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताओ बॉम्ब के नाम क्या थे। ठीक है, तो बॉम्ब गिर देता है जापान के ऊपर और वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो जाता है। अब जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म होता है तो जर्मनी, इटली, जापान ये बहुत बुरी हालत में थे इकोनॉमिकली, प्रॉपर्टी का बहुत लाइफ और लाइफ का बहुत लॉस हुआ। तो ये तो बिल्कुल इकोनॉमिकली डिग्रेड हो चुकी थी कंट्रीज़। अब बात करते हैं दूसरी जो बची दो कंट्रीज़ थी, ब्रिटेन और फ्रांस, ये भी इकोनॉमिकली इस समय पे बहुत वीक हो चुकी थी। क्यों? क्योंकि टाइम देखो यहाँ 1945, ये वही ब्रिटेन है जो हमारे पे कब्जा करके बैठा था, हम इंडियंस पे सौ साल तक इन्होंने हम पे राज करा और 1947 में हमें मिल गई थी इंडिपेंडेंस। तो यही रीज़न था दैट ये जो दोनों कंट्रीज थी ना, ब्रिटेन और फ्रांस, ब्रिटेन और फ्रांस आफ्टर 1945 ये भी इकोनॉमिकली वीक हो गई थी। अब कहोगे दीदी क्यों हुई ये इकोनॉमिकली वीक? क्योंकि 45 के बाद में हर एक कंट्री कॉलोनीज़ के अंदर ये ब्रिटेन ने कॉलोनी बना रखा था ना इंडिया को, और इंडिया ने भी फ्रीडम स्ट्रगल लॉन्च कर दिया, 47 में हमें फ्रीडम मिल गया। ऐसे ही ब्रिटेन एंड फ्रांस ने काफ़ी सारी कंट्रीज़ को अपना कॉलोनीज़ बना रखा था और इनकी जितनी भी कॉलोनीज़ थी सबने फ्रीडम डिमांड करी और इनकी जो इकोनॉमी थी वो इस वजह से डाउन चली गई। एक तो वॉर था, ऊपर से डिकोलोनाइज हो गए, हमें लूट ही तो रहे थे, हमारा पैसा लूट के ब्रिटेन ले जा रहे थे। जब इंडिया को फ्रीडम मिल गई आप किसको लूटोगे? तो इसलिए ब्रिटेन और फ्रांस की भी इकोनॉमी डाउन चली गई। अब बचे कौन दिखाई दे रहे होंगे तुमको, पेन का कलर चेंज करके देखते हैं हम, या एक बचा ये यूएसए और दूसरा बचा ये नया देश जो हमने अभी पढ़ा है यूएसएसआर। काफ़ी बच्चों को पता भी होगा, मैं ये नहीं कह रही हूँ। तो ये जो दोनों बचे यूएसए और यूएसएसआर, ये बड़े से वर्ड्स में लिखती हूँ मैं, सॉरी, ये एक बच गया ये यूएसए हमारा और एक बच गया ये यूएसएसआर, और ये दोनों ना बोला गया इनको सुपर पावर। क्या बोला गया इनको? सुपर पावर, सुपर पावर। और इन दोनों के बीच में जो क्लैश हुआ, जो लड़ाई हुई, जो टेंशन्स हुई, उसको बोला गया कोल्ड वॉर। अब क्या टेंशन क्रिएट हुई इनके बीच में, क्या लड़ाई हुई, let us सी। ये जो यूएसए था देखो, इसकी आइडियोलॉजी थी कैपिटलिज्म, हमने पढ़ी हुई है ये आइडियोलॉजी पहले। इसकी आइडियोलॉजी थी कैपिटलिज्म और इसकी आइडियोलॉजी थी कम्युनिज्म। किसकी? यूएसएसआर, रशिया वाले की। ठीक है, यूएसए के कैपिटलिज्म आइडियोलॉजी, कैपिटलिज्म हमने इलेवेंथ में पढ़ा था। कैपिटलिज्म मतलब होता है सब कुछ प्राइवेट सेक्टर का है, यानी कि गवर्नमेंट का कुछ नहीं है, सब कुछ प्राइवेट सेक्टर है, कमाओ और खाओ। एंड कम्युनिज्म थी यूएसएसआर की। कम्युनिज्म में क्या होता है, सब कुछ स्टेट कंट्रोल है, फार्म है तो स्टेट का है, कोई स्कूल है तो वो स्टेट का है, फैक्ट्रीज है तो वो स्टेट की है, स्टेट मतलब गवर्नमेंट। यहाँ सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल होता था, यहाँ सब कुछ प्राइवेट सेक्टर का होता था। तो ये जो यूएसए और यूएसएसआर था, इनके बीच में चला कोल्ड वॉर एरा। बहुत पावरफुल कंट्रीज थी ये, इकोनॉमिकली बहुत पावरफुल, दोनों पे बहुत पैसा था, भर भर के इन दोनों के पास न्यूक्लियर वेपन रखे हुए थे और मिलिट्री दोनों की बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। तो हमारे पूरे वर्ल्ड के अंदर दो बड़ी बड़ी सुपर पावर्स आ गई थी, एक यूएसए एंड यूएसएसआर, और इन्होंने बना लिए थे अपने गैंग्स। बिल्कुल ही स्कूल का प्ले ग्राउंड बन गया था पूरा वर्ल्ड हमारा। क्या हो गया था, जैसे स्कूल के प्ले ग्राउंड में कभी दो बैचेस के बीच में लड़ाई होती है, यानी कि दो गैंग के बीच में एक लड़का लीडर होता है, एक लड़का लीडर होता है, वो यहाँ से अपने दोस्त इकट्ठे करके लाता है, वो वहाँ से अपने दोस्त इकट्ठे करके लाता है और लड़ते नहीं है, बस आपस में वो करते रहते हैं कि हाँ आ तुझे देखता हूँ, आ तुझे देखता हूँ, लड़ाई नहीं होती। और बीच में उनका एक आता है, वो मैं सॉल्व कराता हूँ, मैं कराऊंगा सॉल्व, भाई वो कर ले, वो कहते हैं ना भाई कॉम्प्रो कर ले, कॉम्प्रो, बिल्कुल वैसे ही कॉम्प्रो करने वाले भी आते हैं। कौन थे वो? नॉन अलाइनमेंट वाले। सब पढ़ेंगे हम इस चैप्टर के अंदर। तो पूरा प्लेग्राउंड था, प्लेग्राउंड के दो गुंडे कौन थे? यूएसएसआर और यूएसए, और कॉम्प्रो करने वाला कौन आता है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये यूएसए एंड यूएसएसआर, अब ये दो गुंडे थे तो गुंडों का गैंग भी होता है, तो इन लोगों ने अपने गैंग भी बना रखे थे और उसको हम गैंग नहीं कहते, उसको हम इंग्लिश में बहुत अच्छा सा वर्ड बोलते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, अलायंस। याद रखना, अरे सॉरी क्या बोलते हैं हम, अलायंस, ठीक है। इन्होंने अलायंस बना रखे थे अपने। ये यूजुअली क्या करते थे, ये यूएसए जो था अपने, कहाँ है यूएसए, वेस्ट साइड में। ये वेस्ट साइड में जितनी भी कंट्रीज थी, जैसे ब्रिटेन हो गया, फ्रांस, यही इन सब कंट्रीज से एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करा लेते थे कि हाँ तुम हमारे साथ हो, आगे हम पढ़ेंगे इसको। एंड ऐसे यूएसएसआर ने काफ़ी सारी कंट्रीज़ को अपना अलायंस यानी कि अपना चमचा या फिर अपने गैंग का मेंबर बना रखा था और इनके बीच में गैंग गैंग हो रहा था, अपनी कोई लड़ाई नहीं करते थे, ऐसे ही इनके बीच में कॉन्फ्रंटेशन चलती रहती थी। यूएसए कहता था मेरी आइडियोलॉजी अच्छी है, मैं बहुत पावरफुल हूँ, और यूएसएसआर कहता था मेरी आइडियोलॉजी बहुत अच्छी है, मैं बहुत पावरफुल हूँ। तो अब स्टार्ट करते हैं अपना रियल चैप्टर दैट एक बार ऐसा होता है दैट यूएसए एंड यूएसएसआर लड़ नहीं रहे थे ये, वैसे बस एक दूसरे को दिखाते रहते थे हाँ लड़ेंगे। एक समय ऐसा आता है वर्ल्ड के अंदर, कब आता है, नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर, जब ऐसा लगता है कि भाई अब हो गया वर्ल्ड वॉर थ्री, अब हो जाएगा वर्ल्ड वॉर थ्री, यानी कि आपस में ये दोनों लड़ बैठेंगे। अभी तक तो कर रहे थे ना, आ तुझे देखता हूँ, आ तुझे, एक ऐसा मोमेंट आया कि हाँ अब तो हो गया वर्ल्ड वॉर थ्री। और वो कौन सा मोमेंट था, लेट अस स्टडी। वो मोमेंट था हमारा क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, जो हमारी बुक का फर्स्ट टॉपिक है। तो पहले हिस्ट्री तो पढ़ेंगे तभी तो समझ में आएगा क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या है। अब ये क्यूबन वर्ड कहाँ से आया है, तो ये यूएसए है ना, ये रहा हमारा यूएसए। इसके नीचे एक छोटा सा आइलैंड नेशन था जिसका नाम है क्यूबा। आपने हनी सिंह का गाना देखा मखना, उसकी शूटिंग क्यूबा में ही हुई है। तो ये श-, जैसे इंडिया के नीचे श्रीलंका है, वैसे ही कहाँ यूएसए के नीचे था क्यूबा। अब ये क्यूबा जो था ना, ये एक्चुअली में यूएसएसआर का अलायंस था, वही दूसरी वाली सुपर पावर, इसका अलायंस था, मतलब इसका चमचा था। और यूएसएसआर इसको फाइनेंशियली, मिलिटरीली और इकोनॉमिकली हेल्प करता था, यानी कि मिलिट्री भी भेजता था इसको, पैसा भी भेजता था इसको, और बंदूक भी भेजता था, वेपन भी भेजता था। और क्यूबा इसको क्या देता था, ठीक है ये यूएसएसआर तो इसको पैसा भेज रहा है, क्यूबा क्या करता था, क्यूबा चलता था कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी पे।
इनका यही चलता था, जैसे गैंग के मेंबर होते हैं ना, आजा भाई तू मेरे साथ शाम को लड़ाई में आजा, मैं तुझे पैटीज खिला के लाऊँगा। वैसे ही क्या होता था, ये यूएसएसआर हेल्प कर रहा है क्यूबा की, क्यूबा इसकी आइडियोलॉजी फॉलो करता था कम्युनिज्म। यूएसए बहुत सारी कंट्रीज को फाइनेंशियली एड करता था और वो उसकी आइडियोलॉजी पे चलते थे। ये सीन चल रहा था इनके बीच में। तो एक बार क्या होता है 1960s के अंदर, कब? 1961 के अंदर, in April 1961 the leaders of the USSR were worried that United States would invade communist ruled Cuba and overthrow Fidel Castro. अब ये फिदेल कास्ट्रो कौन है? एक बार क्या होता है, ये जो यूएसएसआर के लीडर्स थे ये सोचते हैं कि यार ऐसा ना हो ये यूएसए ना हमारे क्यूबा पे हमला कर दे और क्यूबा का जो प्रेसिडेंट है Fidel Castro, one mark question इसको मार्क करके रख लो, इसको यहाँ से हटा दे, यानी कि इसके ऊपर हमला कर दे और इसको हटा दे और इसको क्यूबा को हमारे कब्जे में कर ले, मेरे गैंग मेंबर को अपने कब्जे में कर ले। तो ये लोग क्या करते हैं, 1961 में तो इन्हें डर लगता है और 1962 के अंदर ये लोग क्या करते हैं, सोवियत यूनियन के जो प्रेसिडेंट थे निकिता क्रुशेव, वो क्या करते हैं, क्यूबा को बना देते हैं एक रशियन बेस के अंदर। 1961 में इन्हें लगा यार ये मेरे गैंग मेंबर को यार अपने हिस्से में ना ले ले, यानी कि इसके ऊपर कब-, कब्जा ना कर ले, हमला ना कर दे। तो ये लोग इस डर के मारे 1962 के अंदर यहाँ क्यूबा की जो कोस्ट लाइन थी, आइलैंड नेशन था, क्यूबा की कोस्ट लाइन पे मिसाइल्स लगा देते हैं। और भाई ऐसे वैसे मिसाइल्स नहीं, न्यूक्लियर मिसाइल, वही मिसाइल जिससे हिरोशिमा नागासाकी पे जो एक न्यूक्लियर मिसाइल गिरे थे उसके आफ्टरमैथ हमें अब भी तक दिखते हैं। यहाँ पे बहुत सारे न्यूक्लियर मिसाइल्स लगा देते हैं। अब एक ऐसी सिचुएशन बन गई, बिल्कुल यूएसए के नीचे क्या है, न्यूक्लियर मिसाइल। अगर एक भी न्यूक्लियर मिसाइल गया तो आधा यूएसए उड़ जाता, फूट जाता बिल्कुल आधा यूएसए। तो इसीलिए ये एक बहुत टेंशन की सिचुएशन क्रिएट हो गई थी। तीन हफ्ते बाद यूएसए को पता चल जाता है, अब पता तो चल ही जाएगा भाई नीचे न्यूक्लियर वेपन्स गिर लग गए उनके। तो three weeks later American became aware of it, American को पता चल जाता है। उस समय पे अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन थे, बहुत फेमस प्रेसिडेंट थे John F Kennedy. Three weeks later the US president John F Kennedy को पता चल जाता है दैट हमारे यहाँ न्यूक्लियर वेपन्स लग चुके हैं। And John F Kennedy and उनके जो एडवाइजर्स थे वो नहीं चाहते थे कि कोई वॉर हो। ये बिल्कुल वॉर टाइप सिचुएशन बन गई थी। यहाँ मिसाइल पड़ा है, यहाँ कल को यूएसएसआर के ऊपर क्यों यूएसए भी एक मिसाइल फेंक सकता था कि भाई तूने मेरे नीचे क्यों फालतू में मेरे आगे तूने मिसाइल लगाया, मैं भी तेरे के ऊपर मिसाइल फेंक दूंगा। तो इस सिचुएशन में जॉन एफ केनेडी और जो उनके एडवाइजर्स थे वो चाहते थे कि कुछ भी हो जाए ये मिसाइल्स यहाँ से हट जाए और ये वर्ल्ड वॉर थ्री जैसी सिचुएशन ना हो, एक फुल स्केल न्यूक्लियर वॉर ना हो। बुक की लाइन भी आप पढ़ लो। The US President John F. Kennedy and his advisors tried to find a solution to avoid full-scale nuclear. वो चाहते थे कि न्यूक्लियर वॉर ना हो and they were determined to get Khrushchev remove the missiles and nuclear weapons from Cuba. वो चाहते थे कि ये जो यूएसएसआर के जो प्रेसिडेंट है ना निकिता क्रूशेव, वो यहाँ से न्यूक्लियर वेपन्स को हटा दे।
तो उसके लिए वो लोग क्या तरकीब निकालते हैं, कैसे मनाते हैं हमारे सोवियत यूनियन के लीडर निकिता क्रुशेव को कि वो यहाँ से मिसाइल हटा ले। तो वो ऐसे प्यार से नहीं मनाते, वो उनको धमकी देते हैं, किसको, यूएसएसआर को, कि अगर हमें कोई भी शिप आता हुआ दिख गया क्यूबा की तरफ तो हम समझेंगे कि वॉर टाइप सिचुएशन होने वाली है और हम वॉर स्टार्ट कर देंगे। अब शिप आता हुआ दिखाई देगा, इसका मतलब क्या हुआ, तो आप ये समझो, ये यूएसए है और ये यूएसए के नीचे है क्यूबा, क्यूबा में लगे मिसाइल और ये है हमारा यूएसएसआर। तो मिसाइल यहाँ लगवाने के लिए और मिलिट्री यहाँ भेजने के लिए शिप्स आते होंगे, ऑब्वियसली शिप से ही तो क्यूबा तक आता होगा यूएसएसआर। तो वो कहते हैं कि अगर अभी हमें यूएसए वाले कह देते निकिता क्रुशेव आता हुआ दिख गया ना क्यूबा की तरफ, तो हम मान लेंगे कि आप लोग समझ नहीं रहे और हम न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट कर देंगे, यानी कि हम वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट कर देंगे।
कोई भी शिप
और ये जो सिचुएशन थी इसमें यूएसएसआर भी समझ जाता है, इस धमकी के बाद जो निकिता क्रुशेव थे वो भी समझ जाते हैं एंड वो ये जो न्यूक्लियर वेपन्स थे इनको हटा देते हैं क्यूबा के अंदर से। तो कुछ भी नहीं हुआ at the end, nuclear weapons लगाए, यूएसए ने धमकी दी, यूएसएसआर ने जो बॉम्ब्स थे वो हटा लिए। अब ये जो कुछ भी हुआ ना, बॉम्ब लगाना, बॉम्ब हटाना, धमकी देना, इस क्लैश को बोला गया क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। हुआ कुछ नहीं, थैंक गॉड कुछ नहीं हुआ, बिकॉज अगर हो गया होता तो पूरा वर्ल्ड जो था न्यूक्लियर वेपन से तहस नहस नष्ट हो चुका होता, डिस्ट्रॉय हो चुका होता। वॉर होने की सिचुएशन क्रिएट हुई, इसको बोला गया क्यूबन मिसाइल क्राइसिस।
thank you.
इसको हॉट पॉइंट भी कहते हैं इन द वर्ल्ड पॉलिटिक्स, यानी कि वैसे तो कोल्ड कोल्ड चल रहा था, सब कुछ कोल्ड वॉर रहा था, बट जब ये सिचुएशन क्रिएट हुई क्यूबा के अंदर मिसाइल लगने वाली, ये एक ऐसी सिचुएशन थी, ऐसा लगा कि अगर यूएसए ने बॉम्ब गिरा दिया तो यहाँ से बॉम्ब गिरेंगे, वहाँ से बॉम्ब गिरेंगे, and this clash was known as the Cuban missile crisis. At the end होता कुछ नहीं है, यूएसएसआर वाले भी चुपचाप से मिसाइल्स हटा लेते हैं। तो ये जो टेंशन थी इसको क्या बोला गया हमारा क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। अब cold वॉर एरा की एक छोटी सी डेफिनेशन है।
Cold war era तो
The Cold War era referred to the competition, the tension and a series of confrontation between United States and Soviet Union backed by their respective allies. यानी कि ये कंपटीशन होना, टेंशन होना और डिफरेंट डिफरेंट कॉन्फ्रंटेशन होना between United States and Soviet Union.
era है
USSR को सोवियत यूनियन भी कहते हैं एंड देयर अलाइज। ये अकेले नहीं लड़ते थे, अपने गैंग मेंबर्स, अपने चमचों के, अपने अलायंसेस के साथ में लड़ते थे। तो इसको बोला गया कोल्ड वॉर, ठीक है। Fortunately, it never escalated into a hot war, that is full scale war between the two powers. And fortunately, भगवान का शुक्र मानो दैट ये जो फुल स्केल वॉर में कन्वर्ट नहीं हुआ, ये कोल्ड वॉर कोल्ड ही रहा और कोई हॉट वॉर नहीं बना। कोल्ड वॉर में वो था आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट।
तो
ये पावर का स्ट्रगल नहीं था सिर्फ कि यूएसए कह रहा है मैं ज़्यादा ताकतवर हूँ या यूएसएसआर कह रहा है मैं ज़्यादा ताकतवर हूँ, यहाँ पे आइडियोलॉजीज़ का कॉन्फ्लिक्ट भी था। ये थी टेंशन कि किसकी आइडियोलॉजी ज़्यादा बेटर है। यूएसए कहता था मेरी आइडियोलॉजी ज़्यादा बेटर है कैपिटलिज्म वाली, और जो यूएसएसआर था वो कहता था मेरी आइडियोलॉजी ज़्यादा बेटर है कम्युनिज्म वाली। तो दोनों कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा के अपने अलायंसेस बनाते रहते थे कि भाई तू कैपिटलिज्म फॉलो कर ले, भाई तू कम्युनिज्म फॉलो कर ले।
ये सिचुएशन चल रही थी पूरे वर्ल्ड के अंदर। जैसे कि था, ये चाहते थे यूएसए चाहता था पूरा वर्ल्ड कैपिटलिस्टिक पे इकोनॉमी पे चले, यानी कि पूरे वर्ल्ड में से प्राइवेट सेक्टर ही हो।
लॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट।
तो बड़ा कौन बन गया? यूएसए की। यूएसए की आइडियोलॉजी पूरे वर्ल्ड में चल रही है। और यूएसएसआर चाहता था कि भाई मेरी आइडियोलॉजी पूरे वर्ल्ड में चले, और यही टेंशन थी इनकी जिसकी वजह से कोल्ड वॉर चल रहा था। तो लेट अस सी दैट ये इनकी आइडियोलॉजी कौन सी थी। मैंने आपको थोड़े से वर्ड्स में बता दिया, अब डिटेल में पढ़ते हैं। The Western Alliance headed by USA represented the ideology of liberal democracy and capitalism. यानी कि जो वेस्टर्न अलायंस था, आप देखो यहाँ पे यूएसए के अलायंस को क्या बोला गया है, यूएसए और उसके चमचों को क्या बोला गया है, वेस्टर्न अलायंस। यूएसए और उसके चमचों को क्या बोला गया, वेस्टर्न अलायंस। ये कौन सी पॉलिसी फॉलो कर रहे थे, आइडियोलॉजी फॉलो कर रहे थे, लिबरल डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म, यानी कि डेमोक्रेसी और प्राइवेट सेक्टर वाली। एंड जो हमारा ईस्टर्न अलायंस है, यानी कि जो सोवियत यूनियन था, यूएसएसआर है सोवियत यूनियन, सोवियत यूनियन बोला जाता है इसको। तो ये सोवियत यूनियन जो था ये था Eastern Alliance and it was committed to the ideology of socialism and communism. ठीक है, अब इनको डिटेल में पढ़ लेते हैं इनके आइडियोलॉजी को। एग्जाम में आपका क्वेश्चन आ सकता है differentiate between capitalism and communism. तो याद रखना वेस्टर्न अलायंस कौन सा है, यूएसए और यूएसएसए के चमचे, और ये फॉलो करते थे डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म। और ईस्टर्न अलायंस कौन सा है हमारा, सोवियत यूनियन और सोवियत यूनियन के चमचे यानी उसका अलायंस, और ये क्या फॉलो करते थे, सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए। अब कैपिटलिज्म क्या है, system of government which is democracy and property is owned by privately, यानी कि एक ऐसा सिस्टम जहाँ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी मतलब अपने लीडर्स को खुद चुन सकते हो आप लोग, और प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड है। और कम्युनिज्म क्या है, सिर्फ system of government which is totalitarian. Totalitarian government क्या होती है कि सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल है। अगर लोगों के पास अपने घर हैं तो वो गवर्नमेंट के घर हैं, बस वो उसमें रह रहे हैं। एक बड़ा सा फार्म है, वहाँ पे सब लोग इकट्ठा काम कर रहे हैं, तो उनकी नीड के अकॉर्डिंग उनको प्रोड्यूस मिलता रहेगा। फैक्ट्री है तो सब वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनको बस वेजेस मिल सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि वहाँ पे कोई बच्चा सोच रहा है कि हाँ मैं बड़ा हो गया अपना बिजनेस खोलूँगा, अपनी फैक्ट्री खोलूँगा। नो, हर एक किसी को लेबर की तरह वेजेस के ऊपर जो थी स्टेट के अंडर में काम करना पड़ता था। ये हो गई हमारी गवर्नमेंट कंट्रोल्ड इकोनॉमी। तो system of government which was totalitarian, सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल था, वन पार्टी सिस्टम था यहाँ पे। यहाँ पे बेसिकली बहुत सारे इलेक्शंस कंडक्ट नहीं होते थे, डेमोक्रेसी बिल्कुल भी नहीं थी, वन पार्टी सिस्टम था और करप्शन बहुत ज़्यादा था। और प्रॉपर्टीज ओन्ड बाय स्टेट, यानी कि कोई स्टेडियम है वो स्टेट का है, कोई मूवी हॉल है वो स्टेट का है, कोई फैक्ट्री है वो स्टेट की है, किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी थी नहीं, किसी का अपना घर नहीं था, किसी का अपना फार्म नहीं था, सब कुछ गवर्नमेंट का था और गवर्नमेंट ही सब में सब कुछ इक्वली बांटती थी। इसको बोला जाता है पॉलिसी ऑफ वेस्ट कैपिटलिज्म को और इसको बोला जाता है पॉलिसी ऑफ ईस्ट। इसमें थी फ्री मार्केट, आप ECONOMICS के बच्चों को पता होगा फ्री मार्केट थी, यानी कि मार्केट थी, डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे प्राइसेस को सोचा जाता था। एंड यहाँ पे स्टेट कंट्रोल इकोनॉमी थी, यानी कि गवर्नमेंट सब कुछ कंट्रोल करती थी। तो ये आप याद रखो, इसका डिफरेंस एग्जाम में लिखने को आ सकता है।
तो now let us start the topic to what is cold war. और ये तो हमने पहले ही पढ़ लिया है दैट यहाँ पे अब आपको एक्सप्लेन करा गया है। पहले आपको दिखा दिया क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, फिर एक्सप्लेन करा गया दैट वर्ल्ड वॉर टू हुआ था 1939 टू 1945 में, जिसमें दो पावर्स के बीच में हुआ था, एक्सिस एंड अलाइड। एक्सिस में आती थी जापान, इटली, जर्मनी, तुम बताओ मैं तुम्हें पढ़ा चुकी हूँ ये। एंड अलाइज में आती थी फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन और सोवियत यूनियन। ये यूएसएसआर है, उसको सोवियत यूनियन भी कहते हैं। तो इनके बीच में चली लड़ाई और हमें पता है दैट वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म कैसे हुआ, जब ये जो यूएसए है यानी कि अमेरिका जो है, इसने जापान के ऊपर क्या गिराए थे, दो बड़े बड़े एटॉमिक बॉम्ब्स। कब गिराए थे? हिरोशिमा एंड नागासाकी के ऊपर फिफ्थ अगस्त में 1945 में, ठीक है, अगस्त 1945 में, कॉजिंग जापान टू सरेंडर। इससे जापान ने सरेंडर कर दिया, वर्ल्ड वॉर टू हो गया हमारा ख़त्म, ठीक है। द डिसीजन, अब ये जो यूएसए ने बॉम्ब गिराए, क्या ये सही था? अब हम इस पर डिस्कशन करते हैं, बुक में डिस्कशन हो रहा है इस पर दैट यूएसए ने ये जो एटॉमिक बॉम्ब गिराया, क्या ये सही था? हम आज भी देखते हैं वहाँ पे जो बच्चे हैं वो डिसेबल पैदा होते थे because of the effect of the nuclear weapon. इतना खतरनाक था न्यूक्लियर वेपन को गिराना, तभी तो हॉट वॉर नहीं हुआ, तभी तो कोल्ड वॉर था, बट डराते रहते थे कि हाँ फोड़ दूंगा भाई तेरे ऊपर। तो this decision of the USA was criticise and supported. कुछ लोगों ने इसको क्रिटिसाइज करा कि यूएसए को न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं गिराने चाहिए, तो कुछ भी कर देता बट न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं गिराता हिरोशिमा नागासाकी पे। और कुछ लोग हैं जो इसको सपोर्ट करते हैं, तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है इसके ऊपर डिफाइन करने को, तो आपको क्रिटिक्स एंड जो सपोर्टर्स थे वो सब आपको पता होना चाहिए।
तो जो क्रिटिक्स।
US knew that Japan was about to surrender and it was necessary to drop the bomb. तो क्रिटिक्स क्या कहते हैं दैट जापान ऑलरेडी सरेंडर करने वाला था, यूएसए को पता भी था, इसने फालतू में बॉम्ब गिराया। अब इसने फालतू में बॉम्ब गिराए क्यों है? They suggested that US action was intended to stop Soviet Union from making military and political gains in Asia and elsewhere and to show Moscow the United States was supreme. यानी कि इन्होंने जो ये बॉम्ब गिराए हैं ना, ये न्यूक्लियर बॉम्ब, ये सिर्फ और सिर्फ एशिया के अंदर, ये जो एशिया कॉन्टिनेंट है, सोवियत यूनियन जो है एशिया में ही तो है, रशिया जो था वो एशिया में ही तो था, तो सोवियत यूनियन को एशिया में गेन्स करने से रोकने के लिए एंड नेक्स्ट चीज़ क्या थी, उसको डराने के लिए। देखो ये जो आइडियोलॉजिकल रिफ्ट था ना इनका पहले से ही चालू हो चुका था, तो यूएसए ने सिर्फ और सिर्फ सोवियत यूनियन को दिखाने के लिए कि भाई मेरे पास ये बहुत न्यूक्लियर वेपन है, मैं फोड़ सकता हूँ, चाहे उस समय ये सेम गैंग में थे, उनको ही दिखाने के लिए इन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स फेंके थे। जापान तो ऑलरेडी सरेंडर करने वाला था, जान पूछ के मॉस्को, मॉस्को क्या है, ये मॉस्को है सोवियत यूनियन की, रशिया की कैपिटल है, अब उस समय पे सोवियत यूनियन में आता था मॉस्को, तो मॉस्को को दिखाने के लिए यानी कि रशिया को दिखाने के लिए, सोवियत यूनियन को दिखाने के लिए यूएसए ने बॉम्ब फेंका था। और उस समय पे बॉम्ब फेंकना बिल्कुल ज़रूरी नहीं था, जापान ऑलरेडी सरेंडर करने वाला था, वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने वाला था, तो बॉम्ब फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं थी, ऐसा बोला क्रिटिक्स ने।
अब देखते हैं सपोर्टर्स ने दैट वॉर को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी था अलाइड फोर्सेस के अंदर जो थी बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी का लॉस हो गया था।
ने क्या बोला?
यानी कि ये जो जर्मनी, इटली, जापान के अलावा वाली जो कंट्रीज़ थी ना, ब्रिटेन, फ्रांस, यहाँ पे प्रॉपर्टी का, लाइफ का बहुत लोग मर गए थे, वॉर ख़त्म ही नहीं होने वाला था। तो इसलिए जो था यूएसए ने सही करा, बॉम्ब फेंके, बॉम्ब फेंका तो वॉर ख़त्म हो गया। सपोर्टर्स ने कहा सही था, वॉर को ख़त्म करने के लिए किया, और क्रिटिक्स ने क्या कहा, इन्होंने जानबूझ के करा यूएसएसआर को डराने के लिए कि भाई मैं भी बड़ी कोई चीज़ हूँ, इसलिए इन्होंने जापान के ऊपर दो बॉम्ब्स फेंक दिए। तो ये थे क्रिटिक्स एंड सपोर्टर्स। अब तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे बता सकते हो। जर्मनी, इटली, जापान तो हार ही गए, और ये जो बाकी की दो कंट्रीज थी ब्रिटेन, फ्रांस, ये भी बेकार हो ही चुकी थी। तो वर्ल्ड स्टेज के ऊपर the United States and Soviet Union became the greatest power. हमें पता है दैट एट द एंड क्या होता है, वर्ल्ड स्टेज के ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स और ये जो सोवियत यूनियन था ये सबसे बड़ी पावर बन जाती है with the ability to influence event anywhere on earth. यानी कि ये इतने पावरफुल हो जाती हैं, सोवियत यूनियन यूएसएसआर ही है, ठीक है, और यूनाइटेड स्टेट दैट ये पूरे वर्ल्ड में कुछ भी कर सकती थी। जैसे इन्होंने क्यूबा में वेपन लगा दिए, उसने बोला था वेपन हटा लिए, कुछ भी कर सकते थे ये लोग। Cold war in spite of being intense form of rivalry, यानी कि दुश्मनी तो बहुत तगड़ी वाली थी, बहुत तगड़ी वाली दुश्मनी थी, between great powers remained a cold and not a hot और अ शूटिंग वॉर।
But
बट इतनी बड़ी दुश्मनी होने के बावजूद भी ये जो cold वॉर था ये cold वॉर ही रहा, ये हॉट वॉर और शूटिंग वॉर नहीं बना। It was due to the logic of deterrence. अब कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है दैट ऐसा क्या था, why did cold war remain the cold war and not escalated into the hot war. आता है एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन कि ये cold वॉर कोल्ड ही क्यों रहा, हॉट वॉर क्यों नहीं रहा। तो तुम तो हिंदी में बताओगे वो ना इसलिए हॉट वॉर नहीं हुआ बिकॉज यूएसए और यूएसएसआर दोनों के पास ही बहुत सारे न्यूक्लियर वेपन थे। अगर यूएसए फेंक देगा यूएसएसआर के ऊपर न्यूक्लियर वेपन सोवियत यूनियन के ऊपर, तो सोवियत यूनियन भी उसके ऊपर फेंक देगा और एज अ रिजल्ट क्या होगा, दोनों सुपर पावर्स ही खत्म हो जाएंगी न्यूक्लियर अटैक से, यूएसए भी खत्म हो जाएगा और सोवियत यूनियन भी खत्म हो जाएगा। तो इस सिचुएशन, ये जो मैंने अभी आपको डिस्क्राइब करी है, जो तुम मुझे डिस्क्राइब करना चाह रहे हो कि दीदी अगर यूएसए ने बॉम्ब फेंके तो सोवियत यूनियन भी बॉम्ब फेंक देगा और दोनों न्यूक्लियर वेपन से खत्म हो जाएंगे, इस सिचुएशन को इंग्लिश में बोला जाता है लॉजिक ऑफ डेटरेंस। तो अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा that why did cold war remained cold war and not escalated into the hot war, तो आप ये कहानी मत सुनाना हिंदी में कि दोनों एक दूसरे पे वेपन फेंकेंगे तो इकट्ठा दोनों का नुकसान होगा, किसी को भी गेन नहीं मिलेगा। हम क्या बोलेंगे, it was due to the logic of deterrence. अब लॉजिक ऑफ डेटरेंस की डेफिनेशन देखते हैं। हिंदी में तो हमें पता है कि भाई वो फोड़ेगा वो भी फोड़ेगा, दोनों खत्म हो जाएंगे, बट इसकी डेफिनेशन देखते हैं इन इंग्लिश बिकॉज एग्जाम में हमें वही लिखनी पड़ेगी। The logic of deterrence means when both sides have the capacity to respond against an attack and to cause so much destruction that neither can afford to initiate a war.
ये होता है लॉजिक ऑफ डेटरेंस, दैट जो दोनों साइड्स हैं उनमें इतनी कैपेसिटी है अटैक करने की दैट दोनों में से कोई भी शुरुआत ही नहीं कर पाती। यूएसए को भी पता है कि अगर मैं न्यूक्लियर वेपन फेंकूंगा तो यूएसएसआर मेरे ऊपर, यानी कि सोवियत यूनियन बहुत सारे वेपन फेंक देगा, मैं भी पूरा नष्ट हो जाऊंगा। एंड you Soviet union को भी पता है कि अगर मैंने एक बॉम्ब फेंका तो वहाँ से पचास बॉम्ब आ जाएंगे और दोनों के दोनों ही खत्म हो जाएंगे। तो इस सिचुएशन को बोला जाता है logic of deterrence. The two superpowers and their allies were expected to behave as rational and responsible actors. और ये लॉजिक ऑफ डेटरेंस की सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा नाजुक सिचुएशन होती है। इसमें यूएसएसआर जो हमारी, इसमें सोवियत यूनियन, ठीक है, जो हमारी पावर थी सुपर पावर, एंड जो यूएसए था, दोनों को और इनके अलाइज यानी कि जो इनके चमचे थे जो इन्होंने बना रखे थे, जैसे सोवियत यूनियन के एक चमचे का नाम हमें पता है क्यूबा, इनको ना बहुत रिस्पॉन्सिबल एंड रेशनल बिहेव करना था, बिल्कुल तरीके से चलना था कि ऐसा ना हो कि गलती से यहाँ से किसी एक्सीडेंट हो जाए, यानी कि सोवियत यूनियन से गलती से मिसाइल छूट जाए या फिर कोई सोल्जर जानबूझ के बदतमीज़ी कर दे। नहीं, बहुत रिस्पॉन्सिबल एंड रेशनल तरीके से चलना था कि वॉर इनिशिएट ना हो, बिकॉज अगर वॉर इनिशिएट हो जाता तो पूरा वर्ल्ड जो था वो न्यूक्लियर वेपन से ख़त्म हो सकता था, डिस्ट्रॉय हो सकता था। तो लॉजिक ऑफ डेटरेंस एक बार दोबारा आपको पढ़ाती हूँ। It means when both sides have the capacity to respond against an act, यानी कि अगर सोवियत यूनियन ने बॉम्ब फेंका तो यूएसए भी फेंक देगा और यूएसए ने बॉम्ब फेंका तो सोवियत यूनियन भी, दोनों के पास इतनी कैपेसिटी है कि ये बॉम्ब फेंक सके, बहुत सारे न्यूक्लियर वेपन्स हैं। And to cause so much destruction that neither can afford to initiate a war, that अगर इन्होंने बॉम्ब फेंके तो इतना डिस्ट्रक्शन होगा कि दोनों में से किसी एक को भी हम लोग ये नहीं कह सकते कि ये विनर है, दोनों ही डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, इसलिए कोई भी वॉर को स्टार्ट ही नहीं कर रहा था। तो ये था हमारा लॉजिक ऑफ डेटरेंस। अब emergence of the two power blocks topic, the emergence of the two power blocks. तो देखो emergence of the two power blocks, अब हमारा जो पूरा का पूरा वर्ल्ड था वो दो सुपर पावर्स में डिवाइड हो गया था। देखो एक ऐसी सिचुएशन बन गई थी दैट ये हमारा पूरा वर्ल्ड है तो टू पोलर वर्ल्ड बन गया था, यानी कि बायपोलर। अभी नेक्स्ट चैप्टर में आपको इसका और क्लियर मीनिंग पता चलेगा एंड ऑफ बायपोलैरिटी में। बायपोलर वर्ल्ड बन गया था हमारा। पोलर मतलब दो पोल है ना हमारे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो उसी तरीके से हमारे वर्ल्ड में भी हो गया था। दो एक इतनी पावरफुल कंट्रीज बन चुकी थी, इतनी सुपर पावर कंट्रीज बन चुकी थी कि उन्होंने हमारे वर्ल्ड को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया था। तो एक साइड पे हमारी आ गई थी एक सुपर पावर यूएसए एंड दूसरी आ गई थी हमारी दूसरी super power Soviet Union. And Soviet Union को ही गाइस हम लोग कहते हैं यूएसएसआर, ठीक है। तो ये आप याद रखना, पूरे साल हमें ये काम आने वाला है। बायपोलर वर्ल्ड बन चुका था हमारा, दो सुपर पावर थी यूएसए एंड यूएसएसआर। अब इन दोनों को क्या करना था, they had to increase their power, इन्हें अपनी पावर बढ़ानी थी, ठीक है। एंड इन्होंने पूरे वर्ल्ड को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। अगर आप बुक में पेज नंबर सिक्स के ऊपर अगर आप मैप देखोगे तो उसमें मैप गिवन है, येलो कलर से कंट्रीज मार्क्स है, रेड कलर से कंट्री मार्क्ड है और ग्रीन कलर से कंट्रीज मार्क्ड है।
चैप्टर हम कंटिन्यू
कंटिन्यू करते हैं। अब एक चीज सबके माइंड में आती होगी दैट ये जो स्मॉलर स्टेट्स हैं, कौन? ये जो स्मॉलर स्टेट्स हैं ये बड़ी बड़ी सुपर पावर का गैंग मेंबर बन रही थी, अलायंस बन रही थी उनके साथ में। एग्जाम में गैंग मेंबर मत लिखना, एग्जाम में लिखना है अलायंस। अब ये क्यों बन रही थी सुपर पावर का अलायंस? तो भाई ये स्मॉलर कंट्रीज को भी बहुत सारे फायदे होते थे, जैसे कि एक दो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताए भी थे। तो लेट अस स्टडी। सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वन मार्कर में, टू मार्कर में आता है दैट जो स्मॉलर स्टेट्स हैं उन्हें क्या फ़ायदा मिलता है इन सुपर पावर्स के अलायंस का मेंबर बनने पे। तो लेट अस सी है the smallest states got the promise of protection, weapons, economic aid against their local rival and mostly regional neighbours. जैसे मैंने आपको बता चुकी हूँ बात कि इन्हें वेपन चाहिए, इकोनॉमिक एड चाहिए, हर टाइप की हेल्प बड़ी कंट्री इनकी करेगी अपने रीजनल राइवल से। जैसे इंडिया है, अगर इंडिया किसी का अलायंस का मेंबर बन जाता तो इंडिया को किसी भी नेबर से, हमारी चाइना से लड़ाई होती तो हेल्प करते, हमारी पाकिस्तान से लड़ाई होती तो हेल्प करते, बट हम किसी भी अलायंस का मेंबर नहीं बने थे। ठीक है, नेक्स्ट अब पढ़ते हैं किस तरीके से इन्होंने अलायंस फॉर्मेशन स्टार्ट करा।
यूरोप था।
तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, West Europe and East Europe. ठीक है, तो जो वेस्ट यूरोप था वो सारा का सारा यूएसए की साइड चला गया था and it was known as the Western Alliance. याद रखना, जो वेस्ट यूरोप था सारा का सारा यूएसए के गैंग का मेंबर बन चुका था, तो इसलिए उसको क्या बोला गया, वेस्टर्न अलायंस। और जितनी भी कंट्री ईस्ट यूरोप की थी वो किसका साथ देने लगी, वो सोवियत यूनियन का, यूएसएसआर का साथ देने लग गई, तो उनको क्या बोला गया, ईस्टर्न अलायंस। ठीक है, अब ये जो वेस्टर्न अलायंस था, ये जो गैंग था वेस्टर्न वालों का जो गैंग था, उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करके बनाया था। तो वो कॉन्ट्रैक्ट कौन सा था, let us study. The Western Alliance was formed into an organization, the North Atlantic Treaty Organization. It came into existence in April 1949 with 12 states. तो सबसे पहले इन्होंने फॉर्म करा NATO, N A T O, NATO. Now what is NATO? एक बार आपको इसका, अ, पिक्चर दिखाती हूँ, फ्लैग का मैंने यहाँ लगाया। दिस इज नेटो, ये देख रहे हो आप, नेटो का फ्लैग भी आपको दिखेगा। दिस इज नेटो. इन्होंने फॉर्म करा अपना नेटो, यानी कि इन्होंने अपना गैंग बनाया। सबसे पहले 12 कंट्रीज ने मिलकर कॉन्ट्रैक्ट साइन करा, उसका नाम क्या रखा, नेटो। अब नेटो की फुल फॉर्म क्या है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इन्होंने एक साइन करा कॉन्ट्रैक्ट और खुद को एक अलायंस में फॉर्म कर लिया। अलायंस मतलब अपनी एक फॉर्मेशन बना ली। कब बनाई थी, अप्रैल 1949 में विद 12 स्टेट्स। ठीक है, और क्या डिक्लेयर कर दिया इन 12 स्टेट्स ने मिलकर, The NATO declared that armed attack on any one of them in Europe or North America would be considered as an attack on all of them. यानी कि इन 12 कंट्रीज में से किसी एक के ऊपर भी अटैक होगा तो 12 की 12 इकट्ठे मिलके हमला करेंगी वापस। यानी कि इन 12 कंट्रीज ने बोला कि हम एक हैं, तो हम में से किसी एक पे भी अटैक करोगे तो जवाब हम 12 के 12 देंगे। नेटो बन जाता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन।
अप्रैल 1949 में। तो अब हम गैंग नहीं बोलेंगे, अब हम थोड़ा सोफिस्टिकेटेड वर्ड यूज़ करेंगे। जो वेस्टर्न अलायंस था, जो यूएसए का था, जो कैपिटलिस्टिक एंड डेमोक्रेसी वाली आइडियोलॉजी पे चलता था, उन्होंने अपना अलायंस बनाया जिसका नाम क्या था? नेटो। एंड ये 12 कंट्रीज ने मिलकर बनाया था। ठीक है, इतनी डिटेल में मैं आपको पढ़ा रही हूँ कि एग्जाम में तुम्हारे जब तुम नेटो पढ़ो तो मेरी आवाज़ गूंज रही हो। 12 कंट्रीज ने मिलकर वेस्टर्न अलायंस बनाया था, यूएसए के साथ में और कंट्रीज ने मिलकर ये नेटो साइन करा अप्रैल 1949 में, और इन्होंने क्या बोला कि अगर एक कंट्री पर अटैक होगा तो मिलकर जवाब 12 के 12 हम देंगे। तो ये तो हमने पढ़ लिया यूएसए का अलायंस, जिसको बोला गया वेस्टर्न अलायंस। कहाँ बनाई है? यूरोप में। अब पढ़ते हैं हम अपना यूएसएसआर यानी कि सोवियत यूनियन का अलायंस। तो जो सोवियत यूनियन का अलायंस था उसको क्या बोला गया? ईस्टर्न अलायंस। ठीक है, क्या बोला गया इसे? ईस्टर्न अलायंस। और इसको वॉर्सो पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? Warsaw Pact. It was led by the Soviet Union and ये बना था 1955 के अंदर। कब बना? 1955 के अंदर। ये रहा इसका फ्लैग। इसका प्रिंसिपल फंक्शन क्या था, ये क्यों बना था? अब भैया अब उसने नेटो बना लिया तो ये चुप तो नहीं बैठेंगे, दूसरी सुपर पावर ऑब्वियसली इन्होंने भी कुछ करना था, तो इन्होंने अपना वॉर्सो पैक्ट बना लिया। तो its principal function was to counter NATO's forces in Europe. Counter attack इन्होंने करने के लिए बनाया कि भाई नेटो ने यूरोप के अंदर इतनी सारी कंट्रीज के साथ अपना साइन करा है कॉन्ट्रैक्ट, तो हम लोग भी अब अपना वॉर्सो पैक्ट बना लेते हैं। और अगर नेटो अपनी पावर इन्फ्लुएंस बढ़ाने की कोशिश करता था तो वॉर्सो पैक्ट भी काम करने लगता था। तो आपस में लोगों की पूरी लड़ाई चल रही थी। जैसे बुक में आप यहाँ यूरोप का मैप देख सकते हो, आधे साइड ईस्ट यूरोप बन गया था हमारा वॉर्सो पैक्ट का हिस्सा, और पूरा का पूरा जो ये वेस्टर्न यूरोप था ये बन गया था नेटो का हिस्सा। ठीक है, इनकी डेट एंड इवेंट्स आपको याद रखनी है। उसके अलावा ये तो यूएसए का पहला अलायंस कौन सा था? नेटो। और नेटो के अलावा भी इन्होंने कुछ और अलायंस बनाए थे, जैसे कि इन्होंने ईस्ट एशिया, अब ये एशिया तक को नहीं छोड़ा, अभी पहला डिवीजन तो हमने किसका पढ़ा? यूरोप का पढ़ा। यूरोप में डिवीजन हुआ, नेटो वॉर्सो पैक्ट बने। अब आते हैं एशिया पे, दूसरे कॉन्टिनेंट पे। एशिया के अंदर ईस्ट एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में और वेस्ट एशिया के अंदर, यानी कि जो मिडल ईस्ट पोर्शन है वहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स ने अपना दूसरा अलायंस बनाया, यानी कि दूसरा गैंग बनाया, और उसका नाम क्या रखा? South East Asian Treaty Organisation यानी कि सियाटो। और एक और बनाया था सेंट्रल एशिया के अंदर जिसका नाम रखा इन्होंने सेंटो। ठीक है, तो अब मैं आपको नॉर्मली बताती हूँ, यूएसए के तीन गैंग, तीन गैंग थे। पहला गैंग था यूरोप के अंदर और उस गैंग का नाम क्या था? नेटो। ठीक है, दूसरा गैंग बनाया इसने अपना साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, तो उसका नाम क्या था? SEATO, South East Asia Treaty Organisation. तीसरा गैंग बनाया इसने मिडल ईस्ट एशिया में, तो उसका नाम क्या रख दिया? सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, सेंटो। ये तीनों के तीनों एग्जाम में आएंगे वन मार्कर में और आपको एक्सप्लेन करना होगा। अब इनको एग्जाम में गैंग नहीं अलायंस लिखेंगे। तो पहला अलायंस था नेटो, दूसरा अलायंस बना सिएटो एंड तीसरा अलायंस बना सेंटो। अब तुम सोच रहे हो कि भैया कि ये जो यूएसएसआर था सोवियत यूनियन, उसने तो बस एक बनाया वॉर्सो पैक्ट, नहीं, उसने भी काफी कुछ और करा था। Let us see. America ने तो तीन अपने अलायंस बना लिया, नेटो, सिएटो, सेंटो, और अभी तक हमने यूएसएसआर का एक ही पढ़ा है वॉर्सो पैक्ट। तो इसने और क्या करा था, इसने अपनी फ्रेंडशिप बढ़ाई, यानी कि हमने क्लोजर टाइज करे अपने आसपास की कंट्रीज के साथ, जैसे कि चाइना, North Vietnam, North Korea and Iraq. तो आपको ये याद रखना है दैट यूएसएसआर ने अपने बहुत क्लोज टाई कर लिए थे with China, North Vietnam, North Korea and Iraq. Four सकता है दैट किस कंट्रीज़ के साथ में यूएसएसआर का सोवियत यूनियन के क्लोज टाइज थे।
Question में आ मार्कर
तो भाई सोवियत यूनियन इसने अपनी फ्रेंडशिप निभाई, बहुत ज़्यादा चाइना का बहुत अच्छा फ्रेंड बन गया, बट धीरे धीरे चाइना और यूएसएसआर की लड़ाई होनी स्टार्ट हो जाती है टुवर्ड्स द लेट 1950s।
भैया इस
तो ये आपको याद रखना है क्योंकि जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें हमें पता चलेगा इस सिचुएशन के बारे में भी। ओके, अब आते हैं हम अपने ओके, तो this cold war threaten to divide the entire world. ये कोल्ड वॉर ने ऐसा सिचुएशन कर दी थी कि पूरे वर्ल्ड को डिवाइड कर देगा। पहले तो यूरोप का बंटवारा तो हो ही गया नेटो और वार्सो पैक्ट में, और एशिया का भी बंटवारा हो चुका था। एंड सेकेंडली सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन थी न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ के लिए। अब न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री जैसे हम इंडियंस, हमें 1947 में आज़ादी मिली, इतनी मुश्किल से हमने ब्रिटिशर्स को भगाया। अब जैसे ब्रिटिशर्स को भगाया थोड़े टाइम बाद कोल्ड वॉर शुरू हो रखा था। उसमें क्या था कि यहाँ से हमें यूएसए कह रहा है आ जाओ भाई मेरे साथ आ जाओ, मैं तुझे ये दूंगा ये दूंगा ये दूंगा, तुम मेरे साथ साइन कर लो, तुम तुम मेरा फ्रेंड बन जाओ। यूएसए। इधर से सोवियत यूनियन हमें कहता रहता था कि हमारे अलायंस मेंबर बन जाओ। तो अभी अभी तो हमने फ्रीडम हासिल करा है और किसी के साथ अलायंस फॉर्म करना मतलब फ्रीडम को फिर से खो देना। तो इसलिए एक ऑप्शन निकल के आया, कौन सा हमारा, द नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट. वही जो मैंने आपको बोला था ना कि स्कूल के प्लेग्राउंड में जब लड़ाई होती है तो एक कहता है आज तुझे मारूंगा और एक साइड पे कहता है तुझे मारूंगा और तीसरा आता है भाई कॉम्प्रो कर ले कॉम्प्रो। तो ये वही कॉम्प्रो कर ले वाला कौन है, नॉन अलाइन मूवमेंट। और हम कॉम्प्रो वाले ही थे, हम इंडियंस कॉम्प्रो वाले ही थे। तो हमने फॉर्म करा था इंडियन ने और काफ़ी सारे फाइव मेन मेंबर्स थे। आगे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक के अंदर दैट फाइव मेन मेंबर्स ने मिलकर नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट करा, जिसने टक्कर दी थी इन दोनों वर्ल्ड्स को कि भाई हम तुम्हारी चमचागिरी नहीं करेंगे, हम अपना रास्ता खुद निकालेंगे। तो आगे ज़रूर आती हूँ कि चलो स्मॉलर स्टेट्स को तो पैसा मिला इनसे, सुपर पावर से एड मिला, इकोनॉमिक एड मिला, वेपन्स मिले, गोली बारूद मिली, सब कुछ मिल रहा था।
हमारे वर्ल्ड में पढ़ेंगे इसको।
बड़ी बड़ी कंट्रीज तो बहुत हेल्प कर रही थी इन छोटी कंट्रीज़ की, बट बड़ी कंट्रीज़ को क्या फ़ायदा था अलायंस बनाने का, यानी कि यूएसए इतना पावरफुल, इसको क्या ज़रूरत पड़ी है छोटी छोटी कंट्रीज़ के साथ जाके अलायंस बनाने की। यूएसएसआर पंद्रह कंट्रीज़ का मिक्सचर, इसे क्या ज़रूरत पड़ी है छोटी छोटी कंट्रीज़ के साथ जाके अलायंस फॉर्मेशन करने की। तो इस पे क्वेश्चन पड़ता है super powers benefit from the small states, and direct ये आपका फोर मार्क का थ्री मार्क का क्वेश्चन आता है, what were the benefits that super powers get from the smaller states. तो इसके चार पॉइंट आपके बुक में लिखे हैं। पहला बेनिफिट क्या होता है, बेनिफिट जो सुपर पावर को मिलता था स्मॉलर स्टेट्स के साथ फ्रेंडशिप करने में, उनसे अलायंस बिल्ड करने में, वो क्या था, to gain resources such as oil and minerals.
फर्स्ट the small
ठीक है, ये बेसिकली अपनी फ्रेंडशिप ऐसी कंट्रीज के साथ करते थे जिनके पास बहुत सारी मिनरल रिसोर्सेज होती थी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सोवियत यूनियन ने फ्रेंडशिप करी इराक के साथ में, नॉर्थ कोरिया के साथ में, वैसे ही नेटो ने जितने भी अलायंस मेंबर्स बनाए यूरोप के अंदर, तो ये जितने भी उस कंट्री की जो स्मॉलेस्ट स्टेट होती थी उसके जितने भी मिनरल होते थे, गोल्ड हो गया, ऑयल हो गया, कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, उसके ऊपर कब्जा कर लेती थी कि भाई अब उनसे वैल्यूएबल तो कुछ नहीं है। तो सबसे ज़्यादा हेल्प इनको फर्स्ट ये मिलती थी। उनको बदले में क्या दे देते थे, उनको गोली दे देते थे, मैकेनिकल एड दे देते थे, मिलिट्री एड दे देते थे, और वापसी में इनसे क्या ले लेते थे, ऑयल, ऑयल जैसे प्रेशर रिसोर्सेज इनसे ले लेते थे। सेकंड क्या हो गया, location to spy on each other and to launch weapon, जैसे कि क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में पड़ा।
Cuba का एग्जांपल
क्यूबा किसका लाए था, सोवियत यूनियन का। अब सोवियत यूनियन ने क्यूबा का यूज़ कैसे करा? सबसे पहले तो अमेरिका पे नज़र रखता था। ये छोटा सा क्यूबा, ये इतना बड़ा यूएसए, आराम से यहाँ पे अगर कोई खड़ा होकर दूरबीन से देखेगा तो वो देख लेगा यूएसए के अंदर क्या चला है। Secondly to launch the weapons, इन्होंने क्या करा था? मिसाइल लगा दिया क्यूबा के आगे, क्यूबा के आगे मिसाइल लगा के मतलब पूरा का पूरा यूएसए फटने को तैयार था। तो ये काम होता था इनका स्मॉलर स्टेट से अलायंस बिल्ड करने का कि अगर यूएसए के पास में किसी भी स्टेट को इन्होंने अपना अलायंस बना लिया तो यूएसए में जाके ये लोग के पास में जाके वहाँ पे ये लोग अपना मिलिट्री बेस बना सकते हैं, स्पाई कर सकते हैं। एंड जो थर्ड रीजन होता था वो क्या था? इकोनॉमिक सपोर्ट।
Economic support
अब वैसे इन बिगर कंट्रीज़ को ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं होती थी, बट स्टिल जो ये बहुत सारी छोटी छोटी कंट्रीज़ होती थी इनका इकोनॉमिक सपोर्ट अगर इन्हें मिलता था तो उससे ये अपने मिलिट्री का जो खर्चा था वो संभाल लेते थे। तो थर्ड आपका पॉइंट बुक में यही लिखा हुआ है, economic support of all these together, यानी कि चार पांच छोटी छोटी कंट्रीज अगर इन्हें इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रही है तो उससे ये अपना मिलिट्री के एक्सपेंसेस निकाल लेते थे। तो किसी ना किसी जिसका नाम है arenas of the cold war.
next topic
तो देखो मैंने जैसे कि आपको बताया कि cold वॉर में कोई ऐसा हॉट वॉर नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि यूएसए और सोवियत यूनियन आपस में ऐसे ऐसा करके लड़ने लगे, आ तुझे पीटता हूँ, आ तुझे पीटता हूँ, इधर से न्यूक्लियर वेपन चला, इधर से न्यूक्लियर, नो थैंक गॉड ऐसा कुछ नहीं हुआ। बट यस छोटे छोटे वॉर हुए थे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर जो सिर्फ और सिर्फ इनकी वजह से हुए थे, यानी कि इन्होंने अपनी ज़मीन पर, ना ही आज तक यूएसए की ज़मीन पर कोई वॉर हुआ, ना ही आज तक सोवियत यूनियन की ज़मीन पर कोई वॉर हुआ, बट इनके जो अलाइज थे, जो इनके चमचे थे, उनके बीच में ज़रूर लड़ाइयाँ हुई, उनकी ज़मीनों पर ज़रूर लड़ाई हुई। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखो कोरिया, मैंने अभी आपको बताया था नॉर्थ कोरिया किसका फ्रेंड बना पड़ा था, सोवियत यूनियन का। नेक्स्ट देखो यहाँ अफगानिस्तान में लड़ाई हुई, देखो यहाँ वियतनाम में लड़ाई हुई, क्यूबा, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हमने पढ़ लिया, एंड ये बर्लिन क्राइसिस हुआ था। तो ये जो कुछ कंट्रीज थी इनको बोला जाता है arenas of the cold war. Cold war मतलब एक सिंपल सा ये है दैट वो एरियाज जहाँ पे वॉर हुए, बट वो वॉर जो थी वो इतनी एक्सटेंट तक नहीं पहुंचे कि एक न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट हो जाए या फिर एक cold वॉर से हमारा हॉट वॉर में ट्रांसफॉर्म हो जाए।
of यानी कि
फॉर एग्जाम्पल हमारे लिए अच्छा ही था कि ये यूएसए एंड यूएसएसआर के बीच में डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन नहीं हुई, इनके जो छोटे छोटे अलायंस मेंबर्स थे उनकी धरती पर ज़रूर, यानी कि उनकी ज़मीन पर ज़रूर वॉर हुआ, बट यूएसए एंड यूएसएसआर के बीच में डायरेक्ट वॉर नहीं हुआ, क्योंकि अगर डायरेक्ट वॉर हो जाता तो cold वॉर से ही वो हॉट वॉर बन जाता, nuclear war, third world war हमारा शुरू हो जाता।
of the cold war
बट मतलब क्या है, the arenas of the cold war refer to areas where crisis and war occurred, जहाँ पे क्राइसिस हुए, छोटे छोटे वॉर हुए, या फिर थ्रेटन टू अकर, या फिर ऐसा खतरा था कि हो जाएंगे between the alliance system, but did not cross certain limits. Thank God उन्होंने लिमिट्स क्रॉस नहीं करी। अगर क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम पे लिमिट्स क्रॉस हो जाती तो क्या होता, क्यूबा से मिसाइल छोड़ देता यूएसएसआर यूएसए के ऊपर, और फिर यूएसए उस पर मिसाइल छोड़ता और पूरा का पूरा वर्ल्ड तहस नहस हो जाता न्यूक्लियर मिसाइल के हमले से। तो arenas of the cold war मतलब क्या है, वो एरियाज जिनमें cold वॉर के टाइम पे वॉर्स हुए या वॉर्स होने की आशंका कहते हैं उसे हिंदी में, अकरेंस होने की कुछ पॉसिबिलिटी थी, बट थैंक गॉड वो उस लेवल तक नहीं पहुंचे, वो शूटिंग वॉर्स उतने लेवल तक नहीं पहुंचे कि क्या बन जाए, cold वॉर से वो हॉट वॉर बन जाए।
was responsible
तो फॉर सेवरल शूटिंग वॉर इनकी वजह से ही हुए थे जितने भी हुए थे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या था, the two super powers were poised for direct encounter in Korea. Poised मतलब कि इनके भड़कावे में ही सबसे पहले लड़ाई कहाँ हुई, 1950 टू 1953 में कोरिया के अंदर।
ठीक है, डिटेल में नहीं पढ़ना आपको। नेक्स्ट हुआ बर्लिन के अंदर, जैसे आपको पता भी आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे, बर्लिन जो था पूरा डिवाइड हो गया था, बीच में से दीवार खड़ी हो गई, East Berlin West Berlin, next chapter में पढ़ाऊंगी, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्गो क्राइसिस हुआ था अर्ली नाइनटीन सिक्सटीज़ में और डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में। एंड लास्ट हमारा क्या है, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। तो मैंने six arenas of the cold war की फोटो यहाँ लगाती है, आप देख सकते हो, Korea, Vietnam and Afghanistan.
Like Korea
काफ़ी सारी जानें गई थी इन वॉर्स के अंदर, but the world was spared, world was spared a nuclear war, यानी कि यहाँ कोरिया में भी बहुत नुकसान हुआ जान का, बहुत लोग मरे, अफगानिस्तान में भी मरे, वियतनाम में भी मरे, but thank God nuclear war नहीं हुआ, क्योंकि अगर न्यूक्लियर वॉर होता तो ग्लोबल हॉस्टिलिटीज़ होती, यानी कि इतने पैमाने पे लोग मरते कि कोई गिन भी नहीं सकता था।
but the nuclear होता था न्यूक्लियर वॉर
कि इन कंट्रीज़ के बीच में मिसकम्युनिकेशन के बीच में लड़ाई हो जाती थी। जैसे कि हम बात करें क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बारे में, अगर थोड़ी सी भी मिसकम्युनिकेशन होती, अगर यूएसए को ऐसा लगता कि हाँ अभी कल ही रशिया मेरे पे, सोवियत यूनियन मेरे पे बॉम्ब फेंक रहा है, तो तभी हमारा वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट हो जाता। तो कई बार मिसकम्युनिकेशन के वजह से भी जो इनके बीच में वॉर टाइप सिचुएशन बन जाती थी। एंड कई बार डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज जो थी वो हेल्प करती थी इनके बीच में कॉम्प्रोमाइज़ कराने में। जो मैं कह रही हूँ ना, भाई कॉम्प्रो कर ले, भाई कॉम्प्रो कर ले। For example sometimes countries outside the two blocks, यानी कि जो दो ब्लॉक्स से आउटसाइड थी, नेटो की भी नहीं थी, वॉर्सो पैक्ट की भी नहीं थी, जो इन दो ब्लॉक से आउटसाइड की कंट्रीज होती थी, they played a very important role in reducing the cold war conflicts. बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती थी कोल्ड वॉर के कॉन्फ्लिक्ट्स को रिड्यूस करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहला नाम इसमें कौन है, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू का। Jawaharlal Nehru, one of the key leaders of the NAM, played a key role in mediating between the two Koreas. जब कोरिया वॉर हुआ तो जवाहरलाल नेहरू ने, वन मार्क क्वेश्चन आएगा ये एग्जाम में आपको डेफिनेटली, जवाहरलाल नेहरू ने डिप्लोमेटिक आप कह सकते हो रिलेशंस बनाए और बातचीत करी कि कोरिया वॉर जो है वो खत्म हो जाए। इन कॉन्गो क्राइसिस, जब कॉन्गो क्राइसिस हुआ तो यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल थे उन्होंने मेडिएटरी रोल निभाया था। तो जब कॉन्गो क्राइसिस हुआ तो यूएन के सेक्रेटरी जनरल गए, तो वो कॉम्प्रो कराने वाले कौन थे, एक तो इंडिया के जवाहरलाल नेहरू और सेक्रेटरी जनरल। वो जाके कहते थे कि मिसकम्युनिकेशन होती थी तो कहते थे नहीं वॉर करने की जरूरत नहीं है एंड ऑल दैट, ठीक है।
तो अब हमने ये भी पढ़ लिया
कि कॉम्प्रो कराने वाले भी कुछ लोग थे। अब लास्ट चीज़ बहुत ही हंसी वाली चीज़ होती है। अब देखो पहले तो इन्होंने इतने सारे भारी भरकम न्यूक्लियर वेपन्स अपने पास इकट्ठे करके रख लिए, ये ढेर लगा लिए इधर न्यूक्लियर वेपन के, ये यूएसए लगा लिए, यूएसएसआर ने, और फिर ये लोग सोचते हैं यार हमारे पास ना बहुत ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन हो गया, अगर कभी गलती से ऐसा हुआ कि हमारे किसी सोल्जर ने शैतानी कर दी और जानबूझ के एक न्यूक्लियर वेपन छोड़ दिया, या फिर कभी ऐसा हुआ कि कोई न्यूक्लियर एक्सीडेंट हो जाए, गलती से कोई बॉटल खुल जाए और न्यूक्लियर वेपन लॉन्च हो जाए, या गलती से ऐसा कुछ हो जाए कि मशीन में कुछ खराबी हो जाए और न्यूक्लियर वेपन लॉन्च हो जाए, या फिर गलती से ऐसा ना हो जाए कि यहाँ से संदेश चला जाए वहाँ, यहाँ से एक लेटर वहाँ चला जाए कि हाँ भैया हम तो वॉर शुरू कर रहे हैं, कोई मिसचिफ वो में वर्ड लिखा है, कोई बदतमीजी कर दे तो वॉर शुरू हो जाएगा। हमें कैसे पता चलेगा कि ये फेक सिग्नल नहीं था, वॉर, वॉर नहीं होने वाला है। तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ, बुक में लिखी है, what would happen if someone fired off a nuclear weapon by mistake, या फिर कोई soldier mischievously shot a weapon, जबरदस्ती कर दे कोई, इफ एन एक्सीडेंट, अगर, अगर कोई एक्सीडेंट हो गया, how would the leaders of the country know that it was an accident and not an act of sabotage by the NAP और the missile had not landed from the other side.
के बाद जो इन्होंने
तो ये उन्होंने कहा कि अगर बाई चांस ऐसा हो जाए, कोई कोई एक्सीडेंट हो जाए न्यूक्लियर और यहाँ से वो वो बॉम्ब चला गया तो हमारे जो दूसरी कंट्री के लीडर्स है वो कैसे समझेंगे कि ये एक्सीडेंट था, ये एक्चुअली में नहीं हुआ है और ये सैबोटाज की सिचुएशन नहीं है, यानी कि ये युद्ध का बुलावा नहीं है, हम कैसे समझेंगे? तो इन्होंने क्या कहा कि अब हम करेंगे आर्म्स कंट्रोल। अब ये जो इतने भारी भारी मात्रा में इतना पैसा लगा कि हमने न्यूक्लियर वेपन्स इकट्ठे करें ना, उनका हम फोड़ डालेंगे, यानी कि अपना सारा पैसा वेस्ट कर देंगे, उनको फोड़ डालेंगे। और सेकेंडली एक दूसरे को बताएंगे कि हाँ पेपर पे लिख के देंगे, मैंने ये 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 न्यूक्लियर वेपन्स मेरे पास है, ये ये मेरे ये मेरे पास है और यहाँ यहाँ पे वो है। तो इन्होंने डिसाइड करा कि ये करेंगे अब आर्म्स कंट्रोल पे। देखो पहले तो इन्होंने इतने सारे वेपन्स बना लिए और अब कह रहे हैं आधों को तोड़ देंगे, फोड़ देंगे और आधों को बता देंगे एक दूसरे को कि हाँ यहाँ यहाँ पे है, जिससे कि कोई एक्सीडेंट ना हो जाए। तो इसलिए अब हम पढ़ेंगे आर्म्स कंट्रोल। तो ये न्यूक्लियर वेपन्स को अब इन्होंने कंट्रोल करने का सोचा।
ओके, तो नाइनटीन
तो सिक्सटी से इन्होंने आर्म्स कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। मतलब कि इन्होंने क्या कहा कि न्यूक्लियर वॉर हमें नहीं होने देना, इसलिए हम अपने वेपन्स को कंट्रोल करेंगे। तो सबसे पहले ट्रीटी साइन होती है लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी। इनकी जो डेट है, इन्फॉर्मेशन है आपके बुक के लास्ट पेज पे गिवन है। सेकेंडली नोट्स में आपको मिल जाएगी इंस्टाग्राम आईडी की और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं पेस्ट कर दूंगी सारी की सारी इंपॉर्टेंट आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी। तो पहली हुई लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी। अब इसका मतलब क्या है, एल टी बी टी। तो ये न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं ना, इनको टाइम टू टाइम टेस्ट करना पड़ता है, आउटर स्पेस के अंदर, वाटर के अंदर, इनको बार बार टेस्ट करना पड़ता है। तो इसलिए क्या कर, लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी। तो न्यूक्लियर वेपन्स को हम लोग टेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने क्या करा, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो चर्चा में रही ये ट्रीटी, क्योंकि इसमें इन्होंने क्या बोला कि एक ईयर बता दिया कि इस ईयर से पहले पहले जिसने न्यूक्लियर वेपन्स बना लिए, जिस कंट्रीज ने, वही रखेंगे वो अपने पास, बाकी कोई और नहीं बना सकता। इसका इंडिया ने बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो, अभी आगे हम पढ़ेंगे सेकंड बुक के अंदर, सेकंड बुक के थर्ड चैप्टर में हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं कि इंडिया ने इसको बहुत क्रिटिसाइज करा। इंडिया ने कहा कि क्यों भाई न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन उन्होंने ट्रीटी बना दी, एक पर्टिकुलर ईयर दे दिया कि इससे पहले पहले जिस जिस कंट्री ने न्यूक्लियर वॉर बना लिया, वेपन बना लिया, बस वही रखेंगे, बाकी कोई और नहीं बनाएगा। तो ये ट्रीटी तो गलत थी इनकी, एंड हमने इंडियंस ने अपना न्यूक्लियर वेपन बनाया भी था, हम आगे पढ़ेंगे इसको। नेक्स्ट इन्होंने क्या लॉन्च करा, एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी। क्या बोला इन्होंने, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होते हैं, ये देखो बैलिस्टिक मिसाइल एक ऐसा मिसाइल होता है कि इधर हवा में से एक मिसाइल आ रहा है तो यहाँ से एक मिसाइल छोड़ दो और उन मिसाइल्स को हवा में ही खत्म कर दो, ठीक है। तो बैलिस्टिक मिसाइल्स बनाने पे इन्होंने रोक बना दी कि ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल जो है ये लोग नहीं बनाएंगे। तो ये तीन मेन ट्रीटीज थी, और भी काफ़ी ट्रीटीज थी, सॉल्ट वन सॉल्ट टू जो आपके लास्ट पेज पे लिखे वो कि वो आप रीड कर सकते हो, ठीक है। अब now let us see the next topic जो होगा हमारा। अब ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। यहाँ देखो मैंने पिक्चर भी बनाई है कि इन्होंने मिसाइल्स को बंद करना शुरू कर दिया, इनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया और इसको क्या बोला गया, आर्म्स कंट्रोल, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं अपना next topic, challenges to bipolarity. Now bipolarity word का मतलब देखो मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया, तुम्हें पता है, तुम्हारे जो दिमाग के अंदर एक इमेज आ गई होगी जो मैंने बनाई थी, एक सर्कल, सर्कल में दो पोल है, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल।
एक हो गई यहाँ पे यूएसए और एक हो गई यूएसएसआर। तो ये सिचुएशन थी, इसको हमने क्या बोला, बायपोलर वर्ल्ड। दो सिचुएशन में डिवाइड हो गई थी कंट्री, पूरे के पूरा एक यूएसए के साइड, एक हमारे यूएसएसआर के चमचे। तो चैलेंज करने आए बायपोलैरिटी को, यानी कि दो हिस्सों में जो ये बढ़ गया था, एक नया रास्ता निकालने को कुछ लोग आए, पाँच लोग आए, पाँचों की पिक्चर यहाँ पे गिवन है, और वो उसको बोला गया चैलेंज टू बायपोलैरिटी, यानी कि ये जो चैलेंज करा इसको कि भैया हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे, हम तुम दोनों के चमचे नहीं पड़ेंगे, हम तुम्हें चैलेंज कर रहे हैं, हम तो अपना रास्ता खुद बनाएँगे। और उस रास्ते का नाम क्या था, नैम, नॉन अलाइंड मूवमेंट। उस रास्ते का नाम क्या था, नॉन अलाइंड मूवमेंट। तो इसको बुकिश लैंग्वेज में अब हम पढ़ते हैं, ठीक है।
तो नैम को
को तीन फ्रेंड्स ने मिलकर लॉन्च करा और बाकी दोनों ने उसको सपोर्ट करा। तो let us सी इंडिया के, ओके इंडिया नहीं है पहले, ओके तो यूगोस्लाविया के जोसेफ ब्रोस तीतो, इंडिया के जवाहरलाल नेहरू, इजिप्ट के गामा अब्देल नासिर ने मिलकर स्टार्ट करा एक विजन कि हम ना ही यूएसए के चमचे बनेंगे, अलायंस के मेंबर बनेंगे सॉरी, और ना ही हम यूएसएसआर के अलायंस के, हम अपना रास्ता खुद निकालेंगे। और इनको सपोर्ट करा बाकी दो लोगों ने, इंडोनेशिया के सुकर्णो ने और घाना के वेम नकरमो ने, ठीक है। मे बी मैं प्रोनाउंस गलत कर रही हूँ, but huge respect to them that इन्होंने क्या बोला कि हम अपना रास्ता खुद बनाएँगे, और वो रास्ते का नाम क्या था, नॉन अलाइंड मूवमेंट।
तो ये पाँच
थे फाउंडिंग मेंबर्स ऑफ नैम, और इनकी जो फ्रेंडशिप थी उसकी वजह से हमारा एक थर्ड वर्ल्ड बना, जो ग्रीन कलर से मार्क्ड होता है हमारे मैप के अंदर, जो आपने को मैंने मैप दिखाया था स्टार्टिंग में, और उसको क्या बोला गया, थर्ड वर्ल्ड, ठीक है। तो इन फाइव जो लीडर्स थे इनकी फ्रेंडशिप से बना हमारा नॉन अलाइन मूवमेंट। तो जो फर्स्ट नैम की समिट थी वो हेल्ड हुई थी 1961 बेलग्राडे। नॉन अलाइन मूवमेंट का ये फ्लैग है, ये आप देख सकते हो, यानी कि सिंबल है। और the first summit was held in 1961 at Belgrade. ये जो नैम बना बेसिकली ये इतना बड़ा विजन नैम ये परफॉर्म हो कैसे पाया, ये सच कैसे हो पाया, तो कुछ रीजन थे जिसकी वजह से ये नैम का फॉर्मेशन बहुत जल्दी हुआ। वो प-, सबसे पहला रीजन क्या था, इन पाँच कंट्रीज के बीच में काफ़ी अच्छी फ्रेंडशिप थी। सेकंड क्या था, growing cold war tension and its widening arenas. Arena मैंने आपको बताया ना, वो एरिया जहाँ पे बार बार वॉर हो रहे थे। अब जो अलायंस थे, छोटे छोटी कंट्रीज थी, हर जगह पे वॉर हो रहे थे। अब सबको डर लग रहा था भैया यूएसए यूएसएसआर के चक्कर में हमारी कंट्री में वॉर हो रहा है, नुकसान तो हमारा हो रहा है, ठीक है। एंड थर्ड रीजन क्या था, the dramatic entry of many newly decolonised African countries into the international arena. जैसे कि इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गया था 1947 में, अब धीरे धीरे अफ्रीका जो पूरा कॉन्टिनेंट है अफ्रीका, वहाँ पे भी काफ़ी सारी कंट्रीज को आज़ादी मिलने लग गई ब्रिटेन फ्रांस से कॉलोनी से। तो अब वो तो अकेली हो गई ना, तो इसलिए अब उनको भी डिसाइड करना था कि उन्हें यूएसए के साथ जाना है, उन्हें यूएसएसआर के साथ जाना है, या वो अपना खुद का रास्ता बनाएँगे और नॉन अलाइंड मूवमेंट को ज्वाइन करने वाली है। By nine sixty there were sixty new African members in the UN.
1960
UN क्या है, यूनाइटेड नेशन। यूनाइटेड नेशन में 16 और अफ्रीकन कंट्रीज जुड़ गई थी बाय नाइनटीन सिक्सटीज। यानी कि अब इनको भी डिसाइड करना था कि यूएसएसआर के साथ जाए, यूएसए के साथ जाए, या अपनी खुद की एक फॉर्म बनाए non aligned movement. The first summit was attended by, जो नॉन अलाइनमेंट है वो 25 मेंबर्स ने अटेंड करी थी।
अलाइनमेंट मूवमेंट
Over the years the member of the NAM has expanded. NAM के जो मेंबर्स है वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड हुए। The latest meeting of the 18 summit was held in Azerbaijan 2019। बहुत पुराना समय नहीं, अभी 2019 में हुई थी। वन मार्क का क्वेश्चन है, याद रखना, अजरबैजान में हुई थी।
It included 120 member states and 17 observer countries. तो ये वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, इसका स्क्रीनशॉट लो, याद रखना। अब जो है वैसे नैम की इन्फ्लुएंस कम हो चुकी है आज के समय पे, बट उस समय पे नैम ने एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करा था। ओके, तो जैसे हमने देखा नैम की फर्स्ट समिट को 25 लोगों ने अटेंड करा था और धीरे धीरे नैम के खुद के मेंबर्स बने थे, ऑलमोस्ट आप समझ लो 25 से ज़्यादा मेंबर्स हो गए। तो नैम के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क बन गया। जो नॉन अलाइन मूवमेंट था नैम, इसका एक, एक ही मोटो था। क्या मोटो था कि हमें किसी अलायंस का, किसी भी ग्रुप का मेंबर नहीं बनना है, किसी गैंग का मेंबर नहीं बनना है। और धीरे धीरे नैम के ऊपर एक क्वेश्चन लगना शुरू हो गया कि तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम भी तो अपने ग्रुप में मेंबर्स ही डाल रहे हो, इकट्ठे कर रहे हो, तो you are also alliance now. तो नैम के ऊपर एक डेफिनेशन पे बिल्कुल क्वेश्चन मार्क लगे that what is NAM, define yourself. तो नैम के जो लीडर्स थे उन्होंने डिफाइन करा, उन्होंने कहा हम अपने आप को किस दो चीज़ों से डिफाइन करेंगे जिनको हम फॉलो नहीं करते। क्या बोला, हम उन दो प्रिंसिपल्स को बताएंगे, वो दो प्रिंसिपल्स जिनको हम फॉलो नहीं करते हैं, बस वो ही है नैम। तो वो क्या कहते हैं दैट हम दो चीज़ों को बिल्कुल फॉलो नहीं करते हैं। पहला क्या है, न्यूट्रलिटी, और दूसरा सिंबल क्या है, आइसोलेशनिज्म। ठीक है, अब ये मैं आपको बताती हूँ that what is neutrality and isolationism. ठीक है, नैम ने क्या बोला, ठीक है, अब पहले नैम के 25 मेंबर थे, फिर वो मेंबर्स बढ़ने लग गए और एक बड़ा सा ग्रुप बनने लग गया जो नैम को सपोर्ट कर रहा था। तो सबने क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि नैम पहले तो कह रहा था कि अलायंस सिस्टम में फॉर्म मत लो, अलायंस का मेंबर मत बनो, और खुद ही इन्होंने अपना इतना बड़ा अलायंस बना लिया। तो नैम ने कहा रुको मैं समझाता हूँ कि मैं कौन हूँ। तो नैम के लीडर्स ने क्या बताया कि ना तो हम न्यूट्रलिटी को फॉलो करते हैं और ना ही हम आइसोलेशनिज्म को फॉलो करते हैं। यानी कि हम आइसोलेशनिज्म फॉलो नहीं करते। आइसोलेशनिज्म मतलब क्या है कि वर्ल्ड के किसी भी अफेयर से दूर हो जाओ, यानी कि किसी भी जो अफेयर्स है ना ही उनमें अपना स्टैंड दो, ना ही कुछ बोलो, ना ही बाकी के दुनिया से कनेक्ट करो। तो नैम ने क्या बोला कि हम लोग आइसोलेशनिज्म को फॉलो नहीं कर रहे हैं। आइसोलेशनिज्म जो है 1787 में यूएसए ने फॉलो करा था, बिल्कुल अपने जो लिंक्स थे तोड़ दिए थे आउटर वर्ल्ड से। तो नैम ने क्या बोला कि हम लोग आइसोलेशनिज्म फॉलो नहीं कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने पढ़ा कि जवाहरलाल नेहरू ने कोरियन क्राइसिस जब हुए थे, कोरिया के अंदर जो वॉर हुआ वहां पे जाके बातचीत करी और वॉर को सुलझाने की कोशिश करी। और आइसोलेशनिज्म का फर्स्ट मोटो क्या होता है कि वॉर में हिस्सा नहीं लोगे किसी भी तरीके से, ना ही उसे सॉल्व करवाने के लिए, ना ही इनिशिएट करने के लिए। तो क्या बोला नैम ने कि हम आइसोलेटेड नहीं है, हम लोग पूरा का पूरा जो वर्ल्ड के अफेयर्स है उसमें पार्ट लेते हैं, अपना स्टैंड भी देते हैं और अपनी तरफ से जो क्राइसिस है उनके अंदर उनको संभालने की भी कोशिश करते हैं।
सेकंड उन्होंने ठीक है।
क्या बोला, non alignment is not neutrality. अब ये न्यूट्रलिटी क्या है? Neutrality refers to the policy of staying out of the war, यानी कि वॉर से दूर रहने को क्या कहते हैं, न्यूट्रलिटी। तो न्यूट्रलिटी जब कोई कंट्री फॉलो कर रही होती है तो वो ना ही खुद से वॉर करती है, ना ही किसी वॉर में हिस्सा लेती है और ना ही वॉर को रोकने के लिए कुछ भी कोशिश करती है, बिल्कुल न्यूट्रल हो जाती है।
ओके
फॉर एग्जाम्पल आप मान लो घर में दो भाई बहन लड़े और मम्मी चुपचाप खड़ी है, ठीक है भैया लड़ो मरो कुछ भी करो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ऐसी सिचुएशन। तो नैम ने क्या बोला, हम न्यूट्रल नहीं है। जब भी कोई वॉर्स होते थे, नैम की जितनी भी कंट्रीज, जैसे इंडिया थी, इंडिया के पाकिस्तान के साथ इतने वॉर हुए उस समय पे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, नैम क्या कहता है कि हम लोग क्या है, हम न्यूट्रल नहीं है, हमारी इतनी कंट्रीज में वॉर हो रहे हैं, हम न्यूट्रलिटी थोड़ी फॉलो कर रहे हैं। अगर कहीं पे नेगोशिएशन की जरूरत होती है तो इंडिया और बाकी कंट्रीज भी गई नेगोशिएट करवाने के लिए। तो नैम ने ना ही न्यूट्रलिटी को फॉलो करा, ना ही आइसोलेशनिज्म को फॉलो करा, वर्ल्ड के जितने भी अफेयर्स थे उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करा। तो नैम ने क्या बताया कि अगर आप पूछ रहे हो डिफाइन नैम तो नैम मतलब क्या है कि ना ही हम आइसोलेशनिज्म को फॉलो कर रहे हैं और ना ही हम न्यूट्रलिटी को फॉलो कर रहे हैं। पढ़ने वाले न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। तो ये जो नैम की जितनी भी कंट्रीज थी ना, इनको बेसिकली बोला जाता था एलडीसीज, यानी कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज। अब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज क्यों बोला जाता था? बिकॉज हमें पता है ये कौन सी कंट्रीज थी जिनको अभी अभी कॉलोनाइजेशन से इंडिपेंडेंस मिली थी। जैसे कि इंडिया की बात करो, अभी अभी ब्रिटिशर्स 1947 में हमें छोड़ के गए थे, हम इकोनॉमिकली बहुत वीक थे। तो सबसे पहला गोल जितनी भी नैम की कंट्रीज थी उनके सामने क्या था, एलडीसी थी। तो सबसे पहला गोल क्या था कि अपलिफ्ट देयर इकोनॉमिक इकोनॉमी, अपनी इकोनॉमी को अपलिफ्ट करना था और लोगों को पॉवर्टी में से बाहर लाना था। तो इसलिए ये जो बाकी लोग थे ना, बड़ी बड़ी कंट्रीज, ये हमारे को क्या बोलते थे, एलडीसीज। तो एलडीसीज लेकर आए न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। अब ये न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर क्या था, कब ओरिजिनेट हुआ और इसके क्या फंक्शंस थे, ये पढ़ते हैं। तो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो है इनिशिएट होता है किसमें, यूएन की एक कॉन्फ्रेंस में। यूएन पता है आपको, संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशन, यूएन के एक कॉन्फ्रेंस में जो है हमारा ये स्टार्ट होता है। यूएन की कौन सी कॉन्फ्रेंस में हुआ था, नाम याद रखना, वन मार्क क्वेश्चन है, मेरे बताए हुए वन मार्क क्वेश्चन एग्जाम में डेफिनेटली आते हैं। United Nation Conference on Trade and Development, short form क्या है, U N C T A D। इसमें एक लॉन्च हुई थी रिपोर्ट 1972 के अंदर और उसमें बताया गया न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। तो आप इसको ऐसे याद रख लेना, U N C T A D में एक रिपोर्ट लॉन्च हुई थी, कब, 1972 में। उस रिपोर्ट का नाम भी आपको याद रखना है। रिपोर्ट का नाम क्या था, towards a new trade policy for development. और इसके अंदर हमारा इंटरनेशनल ऑर्डर जो था वो रिप्रेजेंट करा गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में डेफिनेटली आपका लॉन्ग आंसर आता है इसके ऊपर, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के ऊपर। तो क्या था इस न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में बताया गया था।
के अंदर
चार डिमांड्स करी थी नैम कंट्रीज ने फ्रॉम द बिगर कंट्रीज। वो चार डिमांड्स क्या थी वो हमें याद रखना है। पहली डिमांड क्या थी, give the LDCs control over their natural resources exploited by western countries. यानी कि ये जितनी भी वेस्टर्न कंट्रीज थी ये सारी की सारी एलडीसीज की जो नेचुरल रिसोर्सेज थी उसे कंट्रोल करके, कोल, पेट्रोलियम, गोल्ड, हमारी नेचुरल रिसोर्सेज को ब्रिटिशर्स जाने के बाद भी हमारे कुछ कुछ नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे थे। तो ये बोला हमारी नेचुरल रिसोर्सेज का एक्सेस हमें दे दो। सेकंड क्या हो गया, access to the western markets, यानी कि इंडिया ने डिमांड करा कि हमें बाहर के देश में जाके एक्सपोर्ट करना की परमिशन दे दो। यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे ना, उन्होंने अपने यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा रखे थे कि हमारी कंट्री में आके कोई भी ट्रेड नहीं कर सकता है। तो और भी काफ़ी कंट्रीज़ ने तो क्या डिमांड करी कि भाई हमें फॉरेन मार्केट में जाके अपने गुड्स को बेचने दो, हमें भी पैसे कमाने दो, हमारे को भी अपने इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करना है, तो give us access to the western markets. Third चीज़ क्या डिमांड करी इन्होंने, reduce the cost of technology from the western countries. अब ये वेस्टर्न कंट्रीज जो थी, एग्जाम्पल ले लो आप ब्रिटिश, फ्रांस, यूएसए, ये बहुत डेवलप थी, इनके पास टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी थी। तो क्या बोला कि हमें सस्ते रेटों पे टेक्नोलॉजी दो, जो आप टेक्नोलॉजी अगर हमें आपसे खरीदनी है तो हमें वो सस्ते रेटों पे दो, तुम खुद तो डेवलप्ड हो गए हो तो आप हमें जो लीस्ट डेवलप कंट्री बोलते हो हमारी भी हेल्प करो, so that we can also develop. And last इन्होंने क्या बोला, provide the L D Cs With a greater role in economic institution. International economic institution, World Bank का नाम आपने सुना होगा, आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का आपने नाम सुना होगा। यहाँ पे ना डिफरेंट डिफरेंट रूल्स बनते रहते हैं related to tax, related to trade, international market में। तो क्या होता था यहाँ पे इंडिया और जो हम ये इजिप्ट हो गई और ये जितनी भी नाम की कंट्रीज़ थी इनका कोई से ही नहीं था। जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ डिसाइड करती थी वर्ल्ड बैंक में बैठ के वो ही कुछ होता था पूरे वर्ल्ड में। तो ये बोला गया कि ये जो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है इसमें एल डी सीज़ को भी रोल दो। तो चार चीज़ें थी जो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर में मांग करी गई थी। पहला क्या था, access to the natural resources. दूसरा क्या हो गया हमारा, access to the western markets. तीसरा क्या हो गया हमारा, सस्ते रेटों पे टेक्नोलॉजी। एंड चौथा क्या हो गया हमारा, greater role in the international economic institution. तो ये आपको याद रखना है। एंड हमारा N I E O new international economic order complete हो गया है। और यहाँ पे अब हमें बुक में बताया गया, जो मैंने आपको पहले बता दिया है, दैट नाइनटीन सिक्सटीज़ में नैम का क्या काम था, अलायंस सिस्टम से दूर रहो। नाइनटीन सेवेंटीज़ में नैम ने खुद को एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप बना लिया और ये कहा, डिमांड्स करी, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर निकाला यूएन की रिपोर्ट में कि भैया हमारे को ये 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 चार मांगे हमारी पूरी करो। बट धीरे धीरे इन नाइनटीन एटीज़ नैम की रेलेवेंस कम होने लगती है। रेलेवेंस कम होने लगती है मतलब नैम की बात नहीं मानता है कोई भी। अब क्यों नहीं मानता है, डिकेड तक, काफ़ी समय तक, यानी कि दस पंद्रह सालों तक ना नैम ने अपनी बातें मनवाई, प्रेशर क्रिएट करा, बट धीरे धीरे सामने से कंपटीशन बहुत ज़्यादा था, पंगा ले रहे थे नैम की कंट्रीज़, बड़ी बड़ी कंट्रीज से, यूएसए आप मान लो, जापान हो गया, ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया, बहुत अमीर कंट्रीज़। तो ये हमारी बातों को दबा रही थी, हमारी मांग नहीं पूरी कर रही थी। तो आफ्टर नाइनटीन एटीज़ जो था नैम की बातें माननी बंद हो जाती है और जो नैम की रेलेवेंस है वो कम हो जाती है। जैसे अभी आपने नैम का ज़्यादा बातचीत नहीं सुनी है, हम अभी नैम के बारे में ज़्यादा नहीं जानते। इनफैक्ट 2019 में नैम की लास्ट मीटिंग हुई थी अजरबैजान में, बट फिर भी we don't know much about NAM now. तो नैम की रेलेवेंस अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। तो विद दिस हमारा ये टॉपिक भी कंप्लीट हो जाता है। एंड ये चीज़ आपको इसमें याद रखनी है, the nature of non alignment change to give greater importance to economic issues. As a result NAM एक टाइम पे इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप भी बन गया था। ये चीज़ पे वो क्या है, India and the cold war.
लास्ट टॉपिक
That जो इंडिया था, इंडिया ने कोल्ड वॉर के टाइम पे क्या करा, हम यूएसए की तरफ गए, यूएसएसआर की तरफ गए, क्या करा था हमने, हमें तो पता है हमने नैम फॉलो करा था, and all that will study in this topic.
तो Basically
India का ना टू वे रिस्पॉन्स था, यानी कि दो पहलू थे इंडिया के रिस्पॉन्स के टुवर्ड्स द कोल्ड वॉर। पहला क्या था कि इंडिया ने क्या करा, it did not join any of the alliances. India का दो काम थे कोल्ड वॉर के टाइम पे। सबसे पहले इंडिया ने खुद कोई भी अलायंस ज्वाइन नहीं करा, ना ही नेटो ना ही वॉर्सो पैक्ट। एंड सेकेंडली, अगर कोई न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री होती थी और वो किसी अलायंस को ज्वाइन करना चाहती थी तो इंडिया जाके उसे कहता था अरे भाई रुको, तुम्हें कोई अलायंस ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें इनका चमचा बनने की जरूरत नहीं है, you should join the non align movement, हम अपना खुद का रास्ता बना रहे हैं, there is no need to join any movements, ठीक है। तो ये चीज़ इंडिया ने करी। दो पहलू थे, टू वे रिस्पॉन्स थे इंडिया के कोल्ड वॉर की तरफ। पहले एक इंडिया ने खुद किसी अलायंस को ज्वाइन नहीं करा और बाकी काफ़ी कंट्रीज़ को जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज जैसे बनती थी तो उनको जाके कहते थे कि there is no need to join any alliances.
ये चीज़ ठीक है।
India ने बताई that cold war के टाइम पे जो हमारी पॉलिसी थी वो नीदर नेगेटिव थी और ना ही पैसिव थी, यानी कि हमारी पॉलिसी ये नहीं थी कि हम फ्ली अवे कर रहे थे, यानी कि हम वर्ल्ड के अफेयर से दूर भाग रहे थे कि जो मर्जी करते रहें तो यूएस या यूएसएसआर को हम तो कुछ भी नहीं कहेंगे। नो, हमारी पॉलिसी फ्लीइंग अवे की नहीं थी। इनफैक्ट हम एक्टिवली उसके अंदर पार्टिसिपेट करते थे। फॉर एग्जाम्पल हमें पता है दैट जवाहरलाल नेहरू ने कई बार नेगोशिएशंस करी कोल्ड वॉर के अरेनाज को सॉर्टेड आउट करने के लिए। तो इसलिए हमारी पॉलिसी क्या थी कि हम वर्ल्ड के काफ़ी सारे जो अफेयर्स होते थे उसमें इंटरवेन ज़रूर करते थे। It was not about fleeing away, हम भाग नहीं रहे थे किसी चीज़ से। इट वॉज जस्ट दैट कि हम किसी भी अलायंस को ज्वाइन नहीं कर रहे थे।
इंडिया का
क्या काम था ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर कि ना तो खुद किसी अलायंस को ज्वाइन करना है, ना ही दूसरी कंट्रीज़ को अलायंस ज्वाइन करने थे हैं अगर वो तो उन्हें रोकता था। बट अगर कोई टेंशन क्रिएट होती थी, यानी कि कोल्ड वॉर अरेनास के टाइम पर हम लोग हेल्प भी करते थे नेगोशिएशंस कराने में। And last but not the least जो जवाहरलाल नेहरू थे उन्होंने क्या बोला, he wanted that there should be a general commonwealth of free and cooperating nations, यानी कि पूरा वर्ल्ड ऐसा बन जाए कि कोई कंट्री बहुत ज़्यादा अमीर ना हो, कोई कंट्री बहुत ज़्यादा गरीब ना हो, कोई बहुत पावरफुल ना हो, कोई किसी पे रूल ना करी हो, बिल्कुल एक जनरल कॉमनवेल्थ बन जाए, सब लोग एक साथ और एक दूसरे को कॉपरेट करें, इकट्ठी एक ऐसा लेवल बन जाए हमारे वर्ल्ड के अंदर, genuine commonwealth of free free nation हो, कोई कंट्री किसी पे रूल ना करी हो और कॉपरेटिंग नेशंस बन जाए। ऐसी ये जो टेंशन है कोल्ड वॉर की ये सब खत्म हो जाए, ये एक विजन था जवाहरलाल नेहरू का। अब जब हमने नॉन अलाइनमेंट फॉलो करा, देखो हमने कोल्ड वॉर के टाइम पे क्या फॉलो करा, नॉन अलाइनमेंट। तो नॉन अलाइनमेंट ने हमें दो तरीकों से हेल्प करी थी। वो क्या थे नॉन अलाइनमेंट में? फर्स्ट क्या था, first non alignment allowed India to take international decision and stances on their own, यानी कि इंटरनेशनल डिसीजन, जैसे यूएन है, यूएन में कोई डिसीजन लेना है तो अब इंडिया फ्री था खुद के डिसीजंस लेने के लिए। पहले क्या होता था, कोई भी अगर डिसीजन लेना होता था तो हमारे डिसीजन कौन लेता था, ब्रिटेन, क्योंकि ब्रिटेन हमारे पे राज कर रहा था। अब अगर हम किसी अलायंस को ज्वाइन कर लेते तो जो अलायंस की जो सुपर पावर थी वो डिसीजन लेता। फॉर एग्जाम्पल अगर क्यूबा को कोई डिसीजन लेना होता तो वो सोवियत यूनियन लेता होता था। तो ये चीज़ थी कि अब हमें पावर मिल गई थी खुद के डिसीजंस खुद लेने की, वी वर सॉवरेन, हमें अपनी सॉवरेनिटी मिल गई थी, हम खुद को रूल कर रहे थे। इंटरनेशनल डिसीजन, कोई भी डिसीजन लेना हो इंडिया अपना डिसीजन खुद लेगा। तो पहले हमें फ़ायदा ये मिला था। Second, India was often able to balance one super power against the other. मतलब क्या, अब इंडिया के हाथ में दोनों हाथों में लड्डू हो गए थे, यानी कि अब अगर इंडिया को यूएसए से हेल्प चाहिए होती थी तो यूएसए से हेल्प मांग लेता था, इंडिया की मर्जी है। और अगर इंडिया को यूएसएसआर से, रशिया से हेल्प, सोवियत यूनियन से हेल्प चाहिए होती थी तो सोवियत यूनियन से हेल्प मांग लेता था। तो हम तो भैया बिल्कुल ही दोनों हाथों में लड्डू लेके बैठे थे, अपने डिसीजन भी खुद ले रहे थे और दोनों में से किसी से हेल्प चाहिए होती थी तो किसी से भी हेल्प ले लेते थे जिससे हमारा मन करता था। ठीक है, नाउ अब देखो हर एक चीज़ के ना क्रिटिसिज्म्स होते हैं। हमारी जो ये पॉलिसी थी ना नॉन अलाइनमेंट की, उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करा जाता था। ऐसा बोला जाता था कि इंडिया हिपोक्रेसी कर रहा है, इंडिया दोगला हो चुका है, जो बोल रहे हैं उससे अलग कर रहा है। नॉन अलाइनमेंट को बोला गया अनप्रिंसिपल्ड, ये बोला गया in the name of national interest. National interest के नाम पे इंडिया काफ़ी सारे इंटरनेशनल डिसीजन पे अपना स्टैंड नहीं देते, यानी कि अगर कोई बातचीत चल रही है इंडिया उस पर स्टैंड देने से मना कर देता है। सेकंड जो हमारे ऊपर आरोप लगा वो क्या था, India's contradictory posture by signing treaty of friendship with USSR. तो देखो क्या हुआ था एक बारी हमारा जब बांग्लादेश वॉर चल रहा था पाकिस्तान के साथ में, जैसे मैंने आपको बताया, तो इंडिया क्या साइन कर लेता है, फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन कर लेता है। डेट याद रखना 1971 में, किसके साथ, यूएसएसआर के साथ। 20 साल की फ्रेंडशिप ट्रीटी थी ये। तो जब हमने ये साइन करी तो सबने हमारे ऊपर उंगलियाँ उठा दी कि अंडरनेथ हम लोगों ने वार्सो पैक्ट ज्वाइन कर लिया, सबको ये लगने लगा। एंड हमारे ऊपर उंगलियां उठी कि खुद तो मना करते कोई अलायंस मत ज्वाइन करो और खुद तो तुमने 20 साल की ट्रीटी साइन कर लिया। बट हमने वो ट्रीटी साइन क्यों करी थी, क्योंकि उस समय पे हमें मिलिट्री एड चाहिए थी, बिकॉज पाकिस्तान के साथ हमारा उस समय पे वॉर चल रहा था। जब हमने फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करी यूएसएसआर के साथ में 20 ईयर्स वाली, बट जब इंडिया की गवर्नमेंट ने इस सब बातों का क्या रिप्लाई दिया, यानी कि ये जो हमारे ऊपर आरोप लग रहे थे कि हम हिपोक्रेट हैं, हम ड-, हम लोग बहुत ही दोगले इंसान हैं, मना करते हैं फिर वही काम करते हैं, तो ये सब जब बात चली तो गवर्नमेंट ने क्या बोला इंडिया की, that we are not doing anything like this.
ने बोला था।
जब इंडिया का मन करेगा, जब उसका मन करेगा यूएसए से हेल्प लेने को तो वो यूएसए से भी हेल्प लेंगे हम लोग, और जब हमारा यूएसएसआर से हेल्प लेने का मन करेगा तो हम यूएसएसआर से भी ज़रूर हेल्प लेंगे। तो इंडिया अपना जो स्टैंड था वो क्लियरली रख देता है that we are following the non alignment and हमने किसी भी अलायंस को ज्वाइन नहीं करा।
इंडिया है।
बता देता है दैट मैंने फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करी है रशिया के साथ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं यूएसए से फ्रेंडली रिलेशंस नहीं रखूँगा। तो हमारी गवर्नमेंट आगे सब कुछ क्लियर कर देती है। अब देखो हर एक चीज़ के क्रिटिक्स होते हैं, तो क्रिटिक्स ने जो भी बोला बट इंडियन गवर्नमेंट बता देती है that we haven't signed any alliances and we are free nation, and जब हमारी मर्जी करेगी हम फिर से यूएसए से भी हेल्प ले सकते हैं और कभी रशिया से, यानी यूएसएसआर से, किसी से भी ले सकते हैं। Now we are on the end of the chapter. Chapter आपका हो गया है खत्म। अब यहाँ चैप्टर के एंड में एक बहुत छोटी सी और इंपॉर्टेंट बात लिखी है कि नॉन अलाइनमेंट स्टार्ट किसने करा, एल डी सीज ने, लीस्ट डेवलप कंट्रीज, ऐसी कंट्रीज जिनकी उस समय पे कोई वैल्यू ही नहीं थी, इकोनॉमिकली इतनी वीक थी ये। बट इन छोटी छोटी कंट्रीज भी जब इकट्ठा आ गई तो इन्होंने पंगा किससे लिया, बड़ी बड़ी सुपर पावर्स थे। तो ये बताया गया दैट अगर छोटी छोटी कंट्रीज भी, छोटे छोटे स्मॉलर नेशंस भी इकट्ठे आ जाते हैं तो वो बड़ी से बड़ी सुपर पावर को चैलेंज कर सकते हैं, और ये चीज़ हमने इस चैप्टर में देख ली है। और वो कौन थे, नॉन अलाइनमेंट थी। तो अब हम आगे वाले चैप्टर में देखेंगे दैट कैसे ये कोल्ड वॉर था वो ख़त्म हुआ, how did this super power game ended.
तो हम नेक्स्ट क्योंकि
Chapter में डिस्कस करने वाले हैं how did super power game ended, and जिस चैप्टर का नाम है end of bipolarity. So now I will meet you in the next video जिसका नाम है नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो एंड ऑफ बाइपोलैरिटी। तो आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, पूरा का पूरा चैप्टर। एंड अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में कोल्ड वॉर एरा और बाकी सारे चैप्टर। पॉलिटिकल साइंस का फुल सिलेबस मैंने अपने चैनल पे पढ़ा दिया है। क्लास ट्वेल्थ ह्यूमैनिटीज स्टूडेंट तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, आप जाके पढ़ सकते हो। और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ की ह्यूमैनिटीज़ का पॉलिटिकल ही नहीं, economics, geography, history, political, sociology, psychology, सारे ही चैप्टर्स मैंने अपने चैनल पे पढ़ा दिए हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है full class twelfth and eleventh humanities syllabus का। तो ह्यूमैनिटीज़ के सब सब्जेक्ट्स कंप्लीटेड है मेरे चैनल पे, you can go and watch. And Instagram पे सबके नोट्स डले हुए हैं, you can go and access it. कोई क्वेरी आपको इस चैप्टर से related you can ask down in the comment section. तो इंस्टाग्राम से जाके नोट्स ले सकते हो।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PLAYLIST गिवन है, ह्यूमैनिटीज़ का सारा syllabus पढ़ सकते हो, कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हो। And yes, don't forget to share this video with all your classmates. And अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है all the class 12 humanities student, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, and bye bye, take care and best of luck.